Hello everyone, welcome back to our channel CA Knowledge Portal. ये हमारा Business Economics Marathon का part number two for CA Foundation. अगर अभी तक आपने part one of Business Economics Marathon नहीं देखा तो उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दिया है। पिछले पार्ट के अंदर हमने तीन चैप्टर्स करे थे Business Economics के, which were chapter number two, chapter number three and chapter number four with all their units respectively. तो ये तीन चैप्टर जो सबसे ज्यादा वेटेज रखते हैं वो Part 1 जो कि अप्रॉक्सीमेटली 11 घंटे 50 मिनट का था, उसमें हम ऑलरेडी डिटेल में कवर कर चुके हैं। इस पार्ट के अंदर हमारा टारगेट क्या होगा, हमारी Business Economics के फाउंडेशन के सिलेबस में जो बाकी दो चैप्टर हैं, चैप्टर नंबर 1 और चैप्टर नंबर 5, उनको हम इस मैराथन के पार्ट में कवर करेंगे। ये जो दोनों चैप्टर्स हैं, चैप्टर नंबर 1 और चैप्टर नंबर 5, ये बहुत ही इजी चैप्टर है, मतलब इसके अंदर बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट्स डिस्कस किए गए हैं <clears throat> मगर इनकी एग्जाम में अप्रॉक्सीमेटली 10 मार्क्स की वेटेज रहती है। तो आप as a student in chapters को छोड़कर अपने 10 मार्क्स कभी भी छोड़ना नहीं चाहेंगे। लगभग 2 घंटे का मैराथन होगा जिसके अंदर मैं वो पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन करूंगा डिटेल के अंदर। अगर आप ये वीडियो ढंग से देख लेते हैं और चैप्टर की एटलीस्ट 2 रीडिंग कर लेते हैं तो आपसे वो मार्क्स कोई भी छीन नहीं सकता। साथ साथ वीडियो के अंदर मैं आपको 2-3 चीजें और बता दूं before you start with the video. सारे सब्जेक्ट्स के जो मैराथन के लिंक्स हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दिए हैं, ताकि आप किसी भी सब्जेक्ट के अंदर किसी भी कॉन्सेप्ट के अंदर अटकते हो तो सीधा सीधा उसका मैराथन आप डिस्कशन देख सकते हो। इस बार जो हमने सारे मैराथन बनाए हैं वो काफी डिटेल्ड बनाए हैं। मैथमेटिक्स के 4 पार्ट्स हैं, अकाउंटेंसी के 2 पार्ट्स हैं, लॉ एक ही पार्ट में है बट सिक्सटीन मार्क, सिक्सटीन आवर्स से भी ज्यादा का एक साथ मैराथन है, और इकोनॉमिक्स के 2 पार्ट और बीसी के मैराथन सारे के सारे मैंने डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दिए हैं। किसी भी सब्जेक्ट के मैराथन की आपको जरूरत हो आप वहां से ले सकते हैं। सर मैराथन के अंदर जो आपने नोट्स यूज करे हैं वो कहां से डाउनलोड कर सकते हैं? तो आप हमारे नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं हमारी ऐप से। ऐप का नाम है CA Knowledge Portal, जो हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है वही हमारी ऐप का नाम है। तो आप इस ऐप पर जाइए, आपको अपने फ़ोन नंबर से इस पे फ्री साइन अप करना है और उसके अंदर ऊपर एक टैब मिलेगी आपको ऐप के अंदर, जिसके अंदर लिखा होगा फ्री स्टडी मटेरियल। उसके अंदर आप जाएंगे तो आपको मैंने इस मैराथन के अंदर जो भी नोट्स यूज किए हैं बीसीके में भी और Business Economics में भी, वो आपको चैप्टर वाइज मिल जाएंगे, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ साथ बिजनेस लॉ के बहुत बढ़िया साहिल सर के charts, जिसके अंदर उन्होंने सारा बिजनेस लॉ कॉम्प्रिहेंसिव वे में आ, कवर कर रखा है, वो charts भी आपको उस ऐप पे मिल जाएंगे। अगली चीज मैं आपको बताऊं, क्वेश्चंस अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो दो चीज जरूर ध्यान रखिएगा। हमारे सारे सब्जेक्ट्स के जो टेस्ट्स हैं वो भी हमने ऐप पर अपलोड कर दिए हैं, आप इन टेस्ट को जाकर अटेम्प्ट कर सकते हैं। लॉ और अकाउंटेंसी के अंदर अगर आप टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं तो वहीं पर समझा रखा है, आप अपनी हमारी ईमेल आईडी के ऊपर उसे स्कैन करके भेज सकते हैं और आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वो इवेल्युएट होकर टेस्ट वापस मिल जाएंगे। तो ये सारी सारी फैसिलिटीज हमने इस बार जून 2022 attempt के स्टूडेंट्स के लिए कर रखी हैं। साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपकी डेली प्रैक्टिस होती रहे Business Economics और Business Mathematics के क्वेश्चंस की, तो हम आप हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का नाम है CA Foundation Knowledge Portal.
CA Foundation Knowledge Portal Telegram channel के ऊपर डेली हम दो इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन और दो मैथमेटिक्स के, यानी डेली चार क्वेश्चंस डालते हैं in the form of a poll, जहां पर आप आंसर साथ साथ ही जान सकते हैं एंड एग्जाम तक आपकी काफी बढ़िया प्रैक्टिस हो जाएगी। अप्रॉक्सीमेटली हमारा टारगेट है टारगेट है कि हम दोनों सब्जेक्ट्स के 120 120 क्वेश्चंस आपके साथ वहां पे प्रैक्टिस जरूर करें। तो काफी सारे क्वेश्चंस पहले भी वहां पर पड़े हैं, पिछले दिनों के अंदर हुए हैं। आप नए हैं चैनल पे तो जरूर उस टेलीग्राम चैनल पे जाकर जो भी क्विज वाले क्वेश्चंस हैं उन्हें प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। एंड एज ऑलवेज अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे ऊपर Instagram पे भेज सकते हैं, I will be more than happy to reply to you. आपको अगर ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स का शेयर कीजिएगा। और आपका कोई भी फीडबैक है आप हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स, आप हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं। चलिए without wasting much of time let's start with our part two of business economics marathon.
First chapter है हमारा nature and scope of business economics. इस चैप्टर के अंदर Business Economics के बेसिक्स से डिस्कस किए गए हैं, उसका मीनिंग क्या होता है, उसके दो अलग अलग तरह की डेफिनेशन क्या है इकोनॉमिक्स की। साथ साथ हम अलग अलग टॉप यहाँ पर छोटे छोटे टर्म्स पढ़ेंगे, micro economics, macro, positive and normative, features of business economics discuss करेंगे। एंड चैप्टर के लास्ट में हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट है which is different types of economic systems. तो ये हमारा चैप्टर है, इसके अंदर कहीं पर भी आपको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट नहीं मिलेगा, कोई भी ग्राफ वगैरह यहाँ पर नहीं मिलेंगे। मेनली डिस्क्रिप्टिव और थ्योरेटिकल इन नेचर ये ये चैप्टर। मगर इस चैप्टर के अंदर से अप्रॉक्सीमेट वेटेज में अगर कहूं 60 मार्क्स में से तो 5 या 6 मार्क्स की वेटेज इस चैप्टर से रहेगी। तो हम इस चैप्टर और ये चैप्टर के क्वेश्चंस बहुत ही ईजी होते हैं, बहुत आसानी से इनको अटेम्प्ट किया जा सकता है। तो क्विकली इस चैप्टर को कवर अप करते हैं। सबसे पहली बात, आपको पहले दो पेजेस पर डिस्कशन मिलेगी इकोनॉमिक्स वर्ड के ऊपर। पहले यहाँ पर बता रखा है इकोनॉमिक्स वर्ड डिराइव कहां से हुआ है, जो है इकोनॉमिया, जिसका मतलब है house hold management. House hold management इसे क्यों कहा गया है अभी हम मीनिंग डिस्कस करेंगे तो वहां पे क्लियर हो जाएगा। देखो सीपीटी के अंदर ना बहुत सारे इकोनॉमिक्स की अलग अलग इकोनॉमिस्ट ने क्या डेफिनेशन दी थी इकोनॉमिक्स की, वो सब सीपीटी के सिलेबस में हुआ करता था। एक चीज याद रखना, फाउंडेशन के सिलेबस में सिर्फ लिमिटेड इकोनॉमिस्ट का ही डिस्कशन है, जो मैंने आपको इस बुक के अंदर कंप्लीटली कवर कर रखा है। जो भी सारी पुरानी पुरानी डेफिनेशंस थी वो अब हमारे सिलेबस में नहीं है, अकॉर्डिंगली उनका एग्जाम में आने के चांसेस भी बहुत बहुत कम है। तो पहली डेफिनेशन जो अभी भी फाउंडेशन के सिलेबस में रिटेन की गई है वो है एडम स्मिथ की। एडम स्मिथ को मैं आपको बता दूं father of modern day economics भी बोला जाता है। कारण क्योंकि उन्होंने 1776 में एक बुक लिखी थी जिसका नाम था nature into the enquiry into the nature and causes of wealth of nations. इस बुक को माना जाता है कि ये पहली इकोनॉमिक्स की ऊपर लिखी गई बुक थी। सर क्या ऐसा था कि पहली बार इकोनॉमिक्स का जिक्र एडम स्मिथ ने किया? ऐसा नहीं, पहले इकोनॉमिक्स को पॉलिटिक्स का पार्ट माना जाता था। It was part, considered as part of politics. Adam Smith was the first person who said that economics is a separate subject, and that is why he is said to be father of modern day economics.
तो आपको तीनों चीजें याद रखनी है, ईयर भी याद रखना है, बुक का नाम भी याद रखना है और एडम स्मिथ का नाम भी याद रखना है। फिर आती है इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन। इकोनॉमिक्स की दो तरह की डेफिनेशन दे रखी है हमारे पास, एक है ट्रेडिशनल डेफिनेशन, एक है मॉडर्न डे डेफिनेशन। पहले हम डिस्कस करेंगे ट्रेडिशनल डेफिनेशन, उसके अंदर दो डेफिशिएंसीज डिस्कस करेंगे और फिर उन डेफिशिएंसीज को पूरा करते हुए एक मॉडर्न डे डेफिनेशन आ जाएगी। ट्रेडिशनली अगर इकोनॉमिक्स के डेफिनेशन को हमें समझना है तो उससे पहले हमें समझना पड़ेगा टू फंडामेंटल ट्रुथ्स। दो फंडामेंटल ट्रुथ हमारे इकोनॉमिक्स के दे रखे हैं, पॉइंट ए और पॉइंट बी। ये फंडामेंटल ट्रुथ कौन से हैं? फंडामेंटल का मतलब आप समझ ही गए होंगे कि ये यूनिवर्सली एप्लीकेबल है, हर किसी पे एप्लीकेबल है। और ये दोनों ट्रुथ हैं, पहली चीज human wants are unlimited and secondly the resources to satisfy those wants are limited, यानी कि स्कैर्स। और ये चीज हर जगह ट्रू आप देखेंगे, चाहे वो एक कंज्यूमर के लेवल पे है, चाहे एक प्रोड्यूसर के लेवल पे है, एक कंट्री के लेवल पे है या पूरे वर्ल्ड के लेवल पे है, ये दोनों स्टेटमेंट आपको ट्रू मिलेंगी। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं क्लास में देता हूँ, पूरा डिटेल में देता हूँ, यहाँ मैं जल्दी से बोल दूंगा, याद होगा जिन्होंने भी मेरे से पढ़ा है। एग्जाम्पल लेते हैं हम ट्वेल्थ क्लास के बाद का। ट्वेल्थ क्लास के बाद आपको ऐसा लगता है बोर्ड एग्जाम्स देने के बाद कि आपके पास टाइम ही टाइम है और आप ये करोगे वो करोगे। तो जब आप लिस्ट बनाने बैठते हो ना ट्वेल्थ क्लास के आखिरी दिन, तो आपके पास करने के लिए अनगिनत चीजें होती हैं। That represents the human wants which are unlimited. But let us suppose उसके इमीडिएटली बाद आप सीए में एडमिशन ले लेते हो और आपके पास सिर्फ और सिर्फ पंद्रह या बीस दिन रह जाते हैं। सिमिलरली आपको मौज मस्ती करने के लिए, घूमने फिरने के लिए घर वाले लिमिटेड दो हजार रुपए दे देते हैं। अब आपके उन वांट्स को आप सेटिस्फाई कंप्लीटली नहीं कर पाओगे, क्योंकि उनको सेटिस्फाई करने के लिए जो रिसोर्सेज थे यानी कि टाइम और मनी, उन दोनों को लिमिटेड कर दिया। और जैसे ही आप इन दोनों चीजों को लिमिटेड कर देते हो, यहां हमारी अगली चीज स्टार्ट होती है जिसे बोलते हैं रिसोर्स एलोकेशन। रिसोर्स एलोकेशन मतलब अब अगर आपकी जेब में दो हजार रुपए हैं और आपके पास पंद्रह दिन है, तो अकॉर्डिंगली आप अपनी सारी वांट्स को तो सेटिस्फाई नहीं कर सकते, आप सिर्फ उन्हीं वांट्स को सेटिस्फाई करना चाहोगे जो आपकी प्रायोरिटी लिस्ट में सबसे ऊपर है। This is called allocation of resources, that when you have something is in limited uh, quantity, you try to allocate them in such a way that आपको maximum possible satisfaction मिले। और यही हमारे इकोनॉमिक्स का फंडामेंटल है जिसके ऊपर पूरी इकोनॉमिक्स सेटल्ड है। ठीक है जी। तो अब हमें दो फंडामेंटल प्रिंसिपल हमेशा याद रखने हैं, दो fundamental truth I would say याद रखने हैं। Human wants are unlimited and the resources to satisfy those wants are relatively scarce. इसको हम कई बार प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी भी बोलते हैं। इनफैक्ट इकोनॉमिक प्रॉब्लम का दूसरा नाम ही प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी है। इन अदर वर्ड्स, अगर ये स्कैरसिटी की प्रॉब्लम ना होती तो इकोनॉमिक सब्जेक्ट ही ना बनता। ठीक है जी। अब जो ये वर्ड है ना स्कैरसिटी, इकोनॉमिक्स में इसको हम, ये एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट है। रिलेटिव कॉन्सेप्ट का मतलब क्या होता है, किसी चीज को हम कब स्कैर्स बोलते हैं, हम उसकी क्वांटिटी टोटल नहीं देखते, हम ये देखते हैं कि वो ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए एडिक्वेट क्वांटिटी में है या नहीं। इसका बेस्ट एग्जांपल है वाटर। वाटर अगर आप क्वांटिटी में देखोगे तो अर्थ का अप्रोक्सीमेटली 60 से 70% वाटर ही वाटर है, तो अबंडेंस है, क्वांटिटी में कोई कमी नहीं है। बट वो वाटर जो ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई कर सकता है, जिसे हम प्यार से फ्रेश वाटर बोलते हैं, वो लिमिटेड सप्लाई में। इसलिए हम बोलते हैं water is a scarce resource. So we don't जज anything absolutely, we have to say it relatively. Relatively का मतलब होता है in relation to their ability to satisfy human wants. पहली चीज तो हमें इसे याद रखनी है। सेकेंडली, ये जो स्कैरसिटी का कॉन्सेप्ट है ये यूनिवर्सल है। यूनिवर्सल का मतलब ये हर लेवल पे प्रेजेंट है, ये एक कंज्यूमर के लेवल पे भी प्रेजेंट है, ये एक बिजनेस एंटिटी के लेवल पे भी प्रेजेंट है, कंट्री के लेवल पे भी प्रेजेंट है, चाहे बड़ी रिच से रिच कंट्री हो। जैसे हमने अभी देखा यूएस, यूएस को पे आज भी रिसोर्सेज लिमिटेड थे, दैट इज वाई आप देखोगे इस लॉकडाउन कोविड के समय they are excessively printing more and more money, which represents that उनके रिसोर्सेज भी क्या थे, लिमिटेड। तो किसी भी कंट्री के सामने भी स्कैरसिटी की प्रॉब्लम है, एंड वर्ल्ड इज लार्ज, वहां पर भी आपको स्कैरसिटी की प्रॉब्लम दिखेगी। तो स्कैरसिटी से रिलेटेड दो चीजें डिस्कस कर ली। अच्छा, अब प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी से बाद अगली चीज आती है, problem of scarcity leads to the next problem which is called problem of allocation. अब आप सोचोगे सर एलोकेशन प्रॉब्लम कैसे हुई, एलोकेशन तो सॉल्यूशन है, क्योंकि स्कैरसिटी है उसी की वजह से तो हम एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज करते हैं, तो आप एलोकेशन को प्रॉब्लम क्यों बोल रहे हो? एलोकेशन प्रॉब्लम इसलिए बनता है, पहली बात बिकॉज आप जब सारी वांट सेटिस्फाई नहीं कर सकते, कुछ लिमिटेड वांट से सेटिस्फाई कर सकते हो, तो first thing is the wants should be in a particular priority. जब तक आप अपनी वांट्स को एक प्रायोरिटी लिस्ट में सेट नहीं कर सकते, आप एलोकेशन कर ही नहीं सकते। भाई आपके सामने पांच चीजें हैं, अगर पांचों की पांचों ही आपके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, तब आप उसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन, तब आप एलोकेशन कर ही नहीं पाओगे। So the first reason why allocation is considered to be a problem which has to be dealt with, जिसके लिए इकोनॉमिक्स को हमने बनाया है, वो ये है क्योंकि आपको ह्यूमन वांट्स को अलग-अलग प्रायोरिटी में रखना पड़ता है। और दूसरी चीज, वो जो रिसोर्सेज जो लिमिटेड हैं उनके खुद के ऑल्टरनेटिव यूजेस होते हैं। जैसे मनी, अगर आपके जेब में 2000 रुपए हैं, उससे आप ट्रिप पे भी जा सकते हो, उससे आप रेस्टोरेंट में भी जा सकते हो, उससे शॉपिंग पे भी जा सकते हो, उससे मूवीज पे भी जा सकते हो। It has alternative uses. अगर उसका एक ही यूज होता, जैसे आपके जेब में 2000 रुपए ना होता, 2000 का शॉपर स्टॉप्स का कूपन होता या अमेजन का कूपन होता, तो आपके दिमाग में एलोकेशन की प्रॉब्लम आती ना, क्योंकि उस कूपन का लिमिटेड यूज है। प्रॉब्लम ये है कि जो रिसोर्सेज टिपिकली हर कंट्री, हर कंज्यूमर, हर प्रोड्यूसर के पास हैं, उसके मल्टीपल यूजेस होते हैं, उससे मल्टीपल वांट सेटिस्फाई हो सकती हैं, and that's where the problem starts. तो दो फंडामेंटल प्रिंसिपल पढ़ ली हमने, प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी पढ़ ली, प्रॉब्लम ऑफ रिसोर्स एलोकेशन पढ़ ली। अब इस रिसोर्स एलोकेशन, अब इस स्कैरसिटी की प्रॉब्लम को डील करते समय रिसोर्स एलोकेट करना, दैट इज इकोनॉमिक्स। अगर आप ये दो चीजें समझ गए तो इसका मतलब आप अपनी डेफिनेशन अपने आप बना सकते हो। तो ये है ट्रेडिशनल डेफिनेशन जो इकोनॉमिक्स की दे रखी है। अगर आप इसमें देखो, economics is the study of how we work together to transform the scarce resources. पहली चीज वहां पर क्या आ गई, स्कैर्स रिसोर्सेज को ट्रांसफॉर्म करना है into those goods and services to satisfy the Most pressing of our infinite needs. Most pressing का मतलब क्या होता है? जिनकी हाईएस्ट प्रायोरिटी है। तो बेसिकली जो मैं इतनी देर से बता रहा था वही इस डेफिनेशन में दे रखा है। इकोनॉमिक्स इज ऑल अबाउट आप अपने स्केर्स रिसोर्सेज को यूज करके ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज बनाइए जिनसे आप अपनी सबसे ज्यादा प्रायोरिटी वाली नीड्स को, वांट्स को सेटिस्फाई पहले कर सकें, and then how you distribute these goods and services among themselves, and उसे लोग आपस में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। This is considered to be the traditional definition of economics, जिसकी वजह से इस सब्जेक्ट का ओरिजिन हुआ था। बट इस डेफिनेशन के अंदर, इज दिस डेफिनेशन कंप्लीट? ये इस डेफिनेशन के अंदर दो मेजर डेफिशिएंसीज हैं, ड्रॉबैक्स हैं, यानी दो ऐसी चीजें हैं जिनको ये डेफिनेशन डील नहीं करती। अगर आप इस डेफिनेशन को पढ़ोगे ना, ये बहुत ही नैरो है, क्योंकि इसको पढ़ के ऐसा लगता है इकोनॉमिस्ट का काम सिर्फ इतना है कि तुम्हारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, स्कैर्स रिसोर्सेज हैं, और उनसे आपको बस एलोकेशन करते रहना है। यानी इमेजिन करो क्या एक फाइनेंस मिनिस्टर का सिर्फ यही काम है कि इंडिया की लिमिटेड जीडीपी को अलग अलग सेक्टर में बांटते रहें? नहीं, दो चीजें और आती हैं इसके अंदर। पहली चीज आती है इकोनॉमिक ग्रोथ। इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब क्या होता है? देखो जी, एक तो है कि मेरे पास लिमिटेड रिसोर्सेज है, मेरे पास एक लाख रुपए महीना और मैं सोच रहा हूं इस एक लाख रुपए को पूरे महीने कैसे यूज करूं। That is also economic problem जो हमने यहां पर डेफिनेशन में पढ़ी। बट इससे भी बड़ी प्रॉब्लम है कि इस एक लाख को एक लाख बीस हजार कैसे करूं, इसको डेढ़ लाख कैसे करूं। यानी economic growth means gradually increasing the resources over a period of time. तो पुराना जमाना में इकोनॉमी सोचते थे जो रिसोर्सेज हैं वो तो स्कैर्स हैं, उन्हीं को एलोकेट करो। अब मॉडर्न डे थिंकिंग कहती है इन रिसोर्सेज को भी आप ग्रेजुअली बढ़ा सकते हो। अच्छा, अब जो इकोनॉमिक ग्रोथ है ना, ये दो तरह से होती है। एक होती है क्वांटिटेटिव, एक होती है क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव आप समझ में आ गया, इन टर्म्स ऑफ नंबर। आपने रिसोर्सेज की बात करें, नंबर ऑफ पीपल, वर्कफोर्स एक रिसोर्स है, तो जब ओवर पीरियड टाइम पॉपुलेशन बढ़ती है क्वांटिटेटिवली वो रिसोर्स बढ़ गया। सिमिलरली जितने भी आप plant and machinery, raw materials देखते हो, वो over period of time quantitatively बढ़े हैं क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ी है। तो ये तो हो गया क्वांटिटेटिव इंक्रीज। एक आता है क्वालिटेटिव इंक्रीज। क्वालिटेटिव इंक्रीज का एग्जाम्पल लेता हूँ, सेम पॉपुलेशन, पहले जनसंख्या होती थी, सारे अनपढ़ होते थे, लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत कम होती थी। अब better education, better medical facilities की वजह से उनकी क्वालिटी बढ़ गई है, they are more productive in terms of contributing to the production of goods and services. यानी कि रिसोर्सेज को आप क्वांटिटेटिवली तो बढ़ाते ही बढ़ाते हो, साथ साथ आपको क्वालिटेटिवली भी बढ़ाना होता है। This is point number one. Second चीज जो इस के अंदर डेफिशिएंसी है वो है it does not recognise that economy ऐसे नहीं जाती, कभी भी इकोनॉमी सिंपल ऐसे ग्रोथ में नहीं जाएगी। Economy always goes like this, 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 this. This is called fluctuations in economic activity. और इसका बेस्ट एग्जांपल तो आप 2020 में देख रहे हो।
इससे पहले इंडिया की जीडीपी ग्रोथ थी 4% 5% के आसपास चल रही थी। कुछ साल पहले डीमोनेटाइजेशन से पहले आप देखोगे जीडीपी ग्रोथ 7-8% के आसपास चल रही थी। तो पहले 7-8% से हम जीडीपी ग्रोथ पे आए 3-4% पे, और उसके बाद now we are seeing a case जहां पर हम नेगेटिव जीडीपी में चल रहे हैं 2020 में। अगर आप न्यूज देखते हो आपको पता होगा। सो बेसिकली इकोनॉमिक एक्टिविटी अगर आप देखोगे वो कभी भी सीधी नहीं चलती, they go in upward and downward trends. This is called economic fluctuation और इसे टेक्निकली हम बोलते हैं बिजनेस साइकिल। ये वो चीज, इसी के ऊपर हमारा चैप्टर नंबर 5 पूरा बेस्ड है। तो बिजनेस साइकिल्स को पढ़ना over a period of time, उनको उनके रीजंस को एनालाइज करना और करेक्टिव स्टेप्स लेना, दिस इज आल्सो इकोनॉमिक्स। और ये दोनों चीजें हमारी ट्रेडिशनल डेफिनेशन एड्रेस नहीं करती, इसीलिए अब एक मॉडर्न और कंप्लीट डेफिनेशन बन गई। मॉडर्न डेफिनेशन में कुछ नहीं, जो रिसोर्स एलोकेशन वाली चीज थी उसको इंक्लूड करना ही करना है, साथ में इन दोनों चीजों को भी ऐड कर देना। तो अब नई डेफिनेशन देखो, economics concerns itself not just, देखो क्या लिखा है, not just with the crucial concern of how a nation allocates. वो कह रहा है सिर्फ एलोकेशन ही इकोनॉमिक्स नहीं है, but it also deals with the processes by which production capacity of these resources is increased. ये लाइन किसकी तरफ इशारा कर रही है? This is referring to economic growth and with the factors which in the past have led to sharp fluctuations in the rate of utilization. यानी अगली चीज जो हमें डेफिनेशन में देखनी है वो ये देखनी है कि ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से over a period of time fluctuations होती हैं एंड उनको समझ के हम उनको करेक्ट करेंगे। तो ले देके हमारे पास इकोनॉमिक्स, जब भी आपसे कोई पूछे तीन चीजें आ गई। Economics is about resource allocation, scarce resources को एलोकेट करना, सेकेंडली उन रिसोर्सेज को क्वांटिटेटिवली और क्वालिटेटिवली बढ़ाना, एंड थर्ड चीज कि आपकी जो फ्लक्चुएशंस आ रही हैं इस इकोनॉमिक ग्रोथ के दौरान उनके रीजंस को समझना और उन्हें मैनेज करना। अगले पॉइंट टू रिमेंबर में यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे ये बता रखा है कि हर इकोनॉमिक प्रॉब्लम का सोल्यूशन जरूरी नहीं इकोनॉमिक्स ही दे। सर इकोनॉमिक्स नहीं देगा तो और क्या कौन देगा? कई बार इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के और बहुत तरीके आ जाते हैं, which which one of the main thing is politics and international community. For example आज की डेट में अगर आप कहो कि एक कंट्री रिकवर करने की कोशिश कर रही है मगर उसका इंटरनेशनल कम्युनिटी का रिलेशंस अच्छे नहीं है, जिस वजह से वहां पर फॉरेन कंपनीज इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं है, तो यहाँ पर सॉल्यूशन इकोनॉमिक्स से नहीं आएगा, यहाँ पे सॉल्यूशन आपका पॉलिटिक्स से आएगा। सिमिलरली देयर आर कंट्रीज जहां पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, लीडर्स चेंज होते रहते हैं, that is one of the main other factor which affects all these three points जो अभी हमने पढ़े। तो ये यहाँ पर लाइन दे रखी है। आगे बात करते हैं। अभी तक हम जो डिस्कशन कर रहे थे वो इकोनॉमिक्स की कर रहे थे। अब आगे हमें अगले वर्ड को स्टडी करना है which is business economics. So how is economics discussion from different from business economics? Business economics का मतलब टोटली डिफरेंट है। वहां इकोनॉमिक्स में हम हर तरह की बात कर रहे हैं, पूरी इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, कंज्यूमर की कर रहे हैं, प्रोड्यूसर की कर रहे हैं। बिजनेस इकोनॉमिक्स जब भी हम करते हैं तो हमारे सामने एक वर्ड जो याद रखना है वो हमें याद रखना है decision making. Business economics is all about decision making. और डिसीजन मेकिंग किस चीज की? Decision making with regard to the management of a business firm. अब कोई भी एक छोटा से छोटा बिजनेस हो या बड़े से बड़ी कंपनी हो, उसको बहुत सारे अलग-अलग तरह के डिसीजंस लेने होते हैं। यहाँ पर एक लिस्ट दे रखी है, आपको याद नहीं रखना कौन-कौन से डिसीजन है, but it is quite natural. सबसे पहले मैं इसे अपनी क्लास में पतंजलि का एग्जांपल लेके समझाता हूँ कि पतंजलि ने जिस तरह से ग्रो किया। जब पतंजलि इनिशियली आई थी it was only Ayurveda medicine वाली कंपनी। फिर धीरे धीरे उसने एक्सप्लोर करना शुरू किया एफएमसीजी सेक्टर के अंदर। उसने धीरे धीरे ड्रिंक्स निकालनी शुरू कर दी, फ्रूट ड्रिंक्स, आयुर्वेदिक ड्रिंक्स, फिर सोप, मेकअप मटेरियल। यानी every time it started doing something, उसको पहला डिसीजन लेना था क्या मुझे ये प्रोडक्ट बनाना है या नहीं बनाना। अगर मुझे ये प्रोडक्ट बनाना है तो मुझे कौन सी सेगमेंट ऑफ पीपल के लिए बनाना है, यानी मेरे कस्टमर क्लास क्या होएगी, मुझे ये खुद बनाना है, खुद मैन्युफैक्चर करना है या आउटसोर्स करके किसी से बनवाना है, मुझे अपनी फैक्ट्री कहाँ लगानी है, मेरे वेंडर्स कौन होंगे, मेरे कस्टमर्स तक प्रोडक्ट पहुंचाने के लिए सप्लाई चेन क्या होएगी, मेरे प्रोडक्ट का डिजाइन क्या होगा, मेरे प्रोडक्ट का प्राइस क्या होगा। All these are decisions which typically every firm has to take. अब ये जो डिसीजंस हैं इसको लेते समय ये डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस बड़ा कॉम्प्लेक्स है और बड़ा डायनेमिक है। रीजन, क्योंकि ये डिसीजन जिन फैक्टर्स पे डिपेंड कर रहा है वो फैक्टर्स कंटिन्यूअसली चेंज हो रहे हैं। अगर आपके पास पुरानी नॉलेज है और उसी के बेसिस पे आप ये डिसीजन ले रहे हो तो डिसीजन गलत होंगे। You have to continuously update yourself, point number one. Second cheese is, decision making को लेते समय आपको पास कंक्रीट एनालिटिकल नॉलेज होनी चाहिए और कुछ ऐसी तरीके होने चाहिए जिससे आप सिचुएशन को एनालाइज करके डिसीजन ले सको। तुक्काबाजी के बेसिस पर डिसीजन लेने पे बिजनेसेस नहीं चलते। एवरी टाइम अब आजकल बिजनेसेस में कैपिटल और रिस्क इतने ज्यादा हो गए हैं that before taking any business decision you have to make all the calculations. और इस कैलकुलेशंस को करने के लिए जो भी नॉलेज है, जो भी एनालिटिकल टूल्स हैं, ये सारे हमें कौन प्रोवाइड करता है? Business economics. So business economics एक सब्जेक्ट नहीं है, इसमें इतने सारे सब्जेक्ट्स इन्वॉल्व होते हैं अलग-अलग, और वो सारे सब्जेक्ट्स जो किसी भी बिजनेस डिसीजन को लेने में हेल्प कर सकते हैं, they are basically called business economics. So business economics क्या काम कर रहा है? एक तरफ एक डिसीजन लेना है, एक तरफ एक सेट ऑफ नॉलेज है। कौन से नॉलेज को, कौन से टूल को किस डिसीजन को लेने में यूज करना है at that point of time, ये जो ब्रिज हो रहा है, ये गैप को ब्रिज कर रहे हैं, that bridging process is done by business economics. तो यहाँ पे डेफिनेशन ये दे रखी है, business economics means meets all these needs of the management by providing a large corpus of theory and techniques. वो सारी नॉलेज और थ्योरी जो रियल लाइफ डिसीजन मेकिंग में यूज हो सकती है उसे बिजनेस इकोनॉमिक्स बोलते हैं। Briefly put, business economics integrates economic theory with business practice. इस, इस लाइन का मतलब क्या हुआ, जितनी भी आपकी थ्योरेटिकल नॉलेज है, चाहे वो मैनेजमेंट की हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स की हो, चाहे वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट की हो, कॉस्ट अकाउंटिंग की हो, उसको रियल लाइफ बिजनेस प्रैक्टिस में यूज करने को क्या बोलते हैं? बिजनेस इकोनॉमिक्स बोलते हैं। ये तो हमने मीनिंग पढ़ लिया। फिर Business Economics के तीन फीचर्स दे रखे हैं जिनको हमें याद रखना है। पहला feature, business economics is also called managerial economics. Reason बड़ा सिंपल है, इसको मैनेजरियल इकोनॉमिक्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये अल्टीमेटली बिजनेस मैनेजर्स को हेल्प करता है डिसीजन लेने में, एंड क्योंकि इसका एंड यूजर बिजनेस मैनेजर्स होते हैं इसलिए कई बार इसको मैनेजरियल इकोनॉमिक्स भी बोल दिया जाता है। इसका दूसरा नाम है अप्लाइड इकोनॉमिक्स। अप्लाइड इकोनॉमिक्स इसे क्यों बोला जाता है? क्योंकि it is not about studying the theoretical concepts, it is about applying them in real life situations. देखो, इंडिविजुअली हम जब थ्योरेटिकल सब्जेक्ट पढ़ते हैं फिर तो उस सब्जेक्ट का नाम बोला जाता है। जैसे आप मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो, उसमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी का कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो, सिमिलरली कॉस्ट अकाउंटिंग पढ़ोगे, फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ोगे आगे जाके इंटर में, these are subjects, but applying them in real life situation is business economics का कॉन्सेप्ट, इसलिए इसको अप्लाइड इकोनॉमिक्स भी बोला जाता है, राइट। अच्छा जी, थर्ड चीज जो है वो है business economics is multi disciplinary. Multi disciplinary का मतलब क्या होता है? डिसिप्लिन का मतलब है एक फील्ड ऑफ नॉलेज। डिसिप्लिन का मतलब अनुशासन नहीं है यहाँ पर, discipline means a field of knowledge, and when we say it is multi disciplinary it simply means that decision making करते समय कई बार आपका जो नॉलेज है वो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट से नहीं, बहुत सारे सब्जेक्ट से आ सकती है। हो सकता है एक प्रॉब्लम को सॉल्व करते समय आप स्टैटिस्टिक्स का भी यूज कर रहे हो, आप मैथमेटिक्स का भी कर रहे हो, कॉस्ट अकाउंटिंग के भी कुछ कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं आपके, अकाउंटेंसी में जो रेशियोज पढ़ते हो उनका भी कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है। यानी sum total of all these disciplines when combined together will help you give take a decision, that is why it is called multi disciplinary, right. अच्छा, यहाँ पर एक चीज और दे रखी है, यूजुअली बिजनेस इकोनॉमिक्स में बिजनेस वर्ड देख के ऐसा लगता है कि यार जो एनजीओ होती हैं, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, एनपीओ बोल लो, उनके लिए ये यूज नहीं होती होगी, गलत। एनपीओज में भी बिजनेस इकोनॉमिक्स का यूज होता है। क्यों? देखो, एनपीओ और एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में फर्क सिर्फ इतना होता है, एनपीओ का ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना नहीं होता, कोई ना कोई स्पेसिफाइड ऑब्जेक्टिव होता है सोशल नेचर का, बट उसको भी तो ऑपरेट करने के लिए अपने फाइनेंसेस देखने हैं, उसके पास भी तो रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, उसको भी तो वो सारे डिसीजन लेने हैं जो एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को लेने होते हैं। इसीलिए बिजनेस इकोनॉमिक्स हम ये कहते हैं कि वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस में भी इक्वली यूजफुल रहती है। ठीक है, अब ये जो दो डेफिनेशन दे रखी है, जैसे मैंने आपको बोला ना एडम स्मिथ का नाम याद रखना है, वैसे ही आपको दो नाम और याद रखने हैं, एक है जोल डीन, एक है इवान डॉगलस। जोल डीन और इवान डॉगलस का नाम इसलिए याद रखना है, जोल डीन ने हमारी अप्लाइड इकोनॉमिक्स वाली डेफिनेशन दी है, जो बिजनेस इकोनॉमिक्स को अप्लाइड इकोनॉमिक्स बोला और उसका जो रीजन दिया, that was first given by Joel Deans. And Evan Douglas का नाम इसलिए रखना है क्योंकि इसने ये जो मैनेजरियल इकोनॉमिक्स वाली डेफिनेशन दिए हैं वो दी। इसने बोला कि business economics is nothing but all about taking managerial decisions, that is why it is called managerial economics. This is given by Evan Douglas. तो तीन नाम याद रखने हैं इसमें, एडम स्मिथ, जोल डीन और इवान डॉगलस। ठीक है जी, अगर आप चाहो ना तो अपनी बुक के लास्ट में एक बार जो भी की टर्म्स हैं जिनकी वजह से इनको याद रखना है और इनका नाम आप एक पेज पे लिख के रख सकते हो, ताकि एग्जाम में जाते समय एक बार सबको रिवाइज करके जा सको। ठीक है जी, नेक्स्ट चीज हमारा माइक्रो और मैक्रो को समझा रखा है। माइक्रो और मैक्रो तो आप खुद इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ के आए होगे, इसलिए डिटेल में आपको पता है, और हमारे आगे वाले चैप्टर में भी माइक्रो इकोनॉमिक्स ही है। फिर भी यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन क्रिएट की गई है। टिपिकली हम माइक्रो किसको बोलते हैं? माइक्रो मीन्स जब हम एक इंडिविजुअल कंज्यूमर या इंडिविजुअल प्रोड्यूसर को स्टडी कर रहे होते हैं, हम उसे टिपिकली माइक्रो बोल देते हैं। और मैक्रो जब हम इकोनॉमी की बात कर रहे होते हैं, हम उसे मैक्रो बोल देते हैं। But there are where circumstances जहां पर एक चीज जिसको किसी और स्टडी में मैक्रो बोला जाए, दूसरी स्टडी में वो माइक्रो बन जाती है। यानी ये ना डेफिनेशन कि ये चीज माइक्रो में जाएगी, ये मैक्रो में, ये स्टेगनेंट नहीं है, ये चेंज होती रहती है। एग्जांपल देके समझाता हूँ। Let us suppose एक बंदा स्टडी कर रहा है जिसके अंदर वो स्टडी कर रहा है एयरटेल को और दूसरा बंदा पूरी टेलीकॉम इंडस्ट्री को। वैसे तो अब ज्यादा प्लेयर बचे नहीं टेलीकॉम इंडस्ट्री में, फिर भी तीन चार प्लेयर जितने भी हैं, एक बंदा पूरी टेलीकॉम को इंडस्ट्री को स्टडी कर रहा है, एक एयरटेल को। तो ऑब्वियस सी बात है जो एयरटेल को स्टडी कर रहा है वो माइक्रो है और जो पूरी टेलीकॉम इंडस्ट्री को कर रहा है वो मैक्रो है। अच्छा, एक दूसरा बंदा है जो telecom industry, education industry, coal industry, FMCG sector, इन सबको एक साथ स्टडी कर रहा है। यानी मतलब कुछ लोगों को हमने लगा रखा है इंडिविजुअली स्टडी करने के लिए सेक्टर वाइज, और एक बंदे को लगा रखा है पूरी इकोनॉमी स्टडी करने के लिए। तो जो वो पूरी इंडियन इकोनॉमी को स्टडी कर रहा है वो मैक्रो है, और यहां पर जो टेलीकॉम इंडस्ट्री को स्टडी कर रहा है वो क्या बन गया, माइक्रो। पहले वाली स्टडी के अंदर टेलीकॉम स्टडी, टेलीकॉम सेक्टर को स्टडी करना was macro economics. Now in this fresh study it is acting as a micro. और अच्छा, अब यहां पर आपको ऐसा लगेगा सर कंट्री को स्टडी करना मैक्रो होता है, यहां पर भी एक चीज आ सकती है। There are global institutions like Morgan Stanley etcetera, Goldman Sachs etcetera etcetera. ये क्या करते हैं, पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी को स्टडी करते हैं। तो इनके अंदर एक बंदा पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी को स्टडी कर रहा है, एक इंडिया को स्टडी कर रहा है, एक नेपाल को स्टडी कर रहा है, एक यूएस को स्टडी कर रहा है, एक यूके को कर रहा है। तो इंडिविजुअली इंडिया को स्टडी करना इज माइक्रो एंड पूरी ग्लोबल इकोनॉमी को स्टडी करना इज मैक्रो। तो कहने की बात यह है, माइक्रो और मैक्रो कोई स्टेगनेंट कॉन्सेप्ट नहीं है कि रट्टा मार लिया ये माइक्रो है ये मैक्रो है। The thing which is micro and macro keeps on changing from study to study. Exam में जब हमारा क्वेश्चन आता है ना इस चैप्टर में से, आप देखोगे ICAI के भी जो क्वेश्चन आए हुए हैं इस चैप्टर में से, वो यही है, विच ऑफ द फॉलोइंग, चार ऑप्शन दे देंगे, which of the following is micro या which of the following is macro. तो आपको चारों ऑप्शंस पढ़ के डिसीजन लेना है कि माइक्रो है या मैक्रो है, क्योंकि यहां पर it is all about level of aggregation. जहां पर लेवल ऑफ एग्रीगेशन ज्यादा है वो मैक्रो बन जाएगा, और जहां पर लेवल ऑफ एग्रीगेशन कम है वो माइक्रो बन जाएगा। अगर आप एक इंडिविजुअल कंज्यूमर या एक इंडिविजुअल फर्म की स्टडी को कंपेयर करोगे इंडस्ट्री के साथ, तो इंडस्ट्री मैक्रो बन जाएगी और वो इंडिविजुअल फर्म माइक्रो बन जाएगी। सिमिलरली ग्रुप ऑफ कंज्यूमर्स को हम बोलते हैं हाउस होल्ड, तो हाउस होल्ड को कंपेयर करोगे इंडिविजुअल कंज्यूमर से तो हाउस होल्ड मैक्रो है। बट अगर आपके क्वेश्चन में एक ऐसा ऑप्शन है जहां पे इकोनॉमी की बात हो रही है, पूरी कंट्री की बात हो रही है, तो हाउस होल्ड को या उस इंडस्ट्री को भी आप माइक्रो मान लोगे। तो चारों ऑप्शंस को पढ़ने के बाद डिसाइड करना है आपको कि क्या चीज माइक्रो है क्या चीज मैक्रो है। फंडा बड़ा सिंपल है, जहां एग्रीगेशन ज्यादा है वो मैक्रो, जहां एग्रीगेशन कम है वो माइक्रो। यहाँ पे टिपिकली कुछ एग्जांपल दे रखे हैं किन चीजों को यूजुअली माइक्रो में पढ़ा जाता है। ये सारे टॉपिक तो आगे आएंगे ही आएंगे, product pricing, consumer behaviour, factor pricing, आगे वाले चैप्टर्स में हमें ये स्टडी करना ही करना है। यहाँ पर मैंने एक चीज पहले आपको बता दी, जो सेक्शन ऑफ पीपल है और इंडस्ट्री है। इंडस्ट्री मतलब आ, A group of firms which is dealing in the same product और सर्विस, उसे बोलते हैं इंडस्ट्री। ये माइक्रो में भी जा सकते हैं, मैक्रो में भी जा सकते हैं, depending on your scope of study. अगर कुछ भी देने दे रखा क्वेश्चन में तो इन्हें माइक्रो मानते हैं, अदरवाइज आप चारों एग्जाम्पल को, चारों ऑप्शंस को कंपेयर करके डिसाइड करोगे ये माइक्रो है या मैक्रो है। अच्छा, मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात करें, यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर यूजुअली पूरी इकोनॉमी की बात की जा रही होती है या लेवल ऑफ एग्रीगेशन बहुत हाई होती है, तो यहाँ पर जो स्टडी करने वाले टॉपिक्स हैं वहाँ पर नेशनल इनकम आ जाती है, पूरे देश की इनकम, जनरल प्राइस लेवल यानी कि इन्फ्लेशन की बातें हो रही होती हैं, बैलेंस ऑफ ट्रेड का मतलब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की बात चल रही है, बैलेंस ऑफ पेमेंट मतलब हमने कितना अमाउंट कंट्री के ऑफ मनी कंट्री के अंदर आया वर्सेस कितना अमाउंट ऑफ मनी कंट्री के बाहर गया, ये सारे इश्यूज यहाँ पे डील होते हैं। टिपिकली ये जो इश्यूज हमारे हैं ये हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, ये सब सीए इंटर के ग्रुप टू में आएंगे आपके इकोनॉमिक्स और फाइनेंस में। बट ये वर्ड्स आप फेमिलियर होने चाहिए कि ताकि आपको पता हो इन वर्ड्स का मतलब क्या है और आप रिकॉग्नाइज कर सको ये मैक्रो इकोनॉमिक्स है, राइट। अब अगला चीज आती है, हमारा सर टॉपिक तो Business Economics है। Business Economics माइक्रो पे ज्यादा डिपेंडेंट है या मैक्रो पे ज्यादा डिपेंडेंट है? तो इसका आंसर सोचने के लिए अभी सोचो हमने Business Economics का मतलब क्या समझा था। Business Economics का मतलब था टेकिंग डिसीजंस। डिसीजंस किसके? एक पर्टिकुलर बिजनेस फर्म के। और जब हम एक पर्टिकुलर बिजनेस फर्म के मैनेजर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं तो यहाँ पर ज्यादा रेलेवेंट हमारे लिए क्या है? Micro economics. So if we have to make a choice, business economics is more dependent on micro economics, there is no denying the fact. But can we totally ignore macro economics? क्या Business Economics में एक business manager totally macro economics को इग्नोर कर सकता है? The answer is no. Whenever a business manager has to take a decision, he has to keep in mind the macroeconomic variables which are there in the economy. इसका बेस्ट एग्जांपल मैं लेता हूं पेटीएम। या इसका बेस्ट एग्जांपल आजकल आप देख सकते हो, एक बिजनेस फर्म लगी हुई है अपने इंटरनल फैक्टर को कंट्रोल करने में, अपनी कॉस्ट कंट्रोल करने में, अपने एम्प्लॉइज की एफिशिएंसी बढ़ाने में, बट मैक्रो एनवायरनमेंट में क्या आ गया? पेंडेमिक आ गया। कंट्री के अंदर क्या लग गया? लॉकडाउन लग गया, पॉलिटिकल सिचुएशन चेंज हो गई। So all these things which are happening in the macro environment, you need to account for those and take the necessary steps while taking your decision accordingly. Economics is, business economics is basically concerned with micro economics, but macro macro economic analysis is also important role to play. इस तरह से हमें याद रखनी है चीजें। अब आती है अगली चीज, Business Economics के फीचर। पहला फीचर है Business Economics साइंस होती है। ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं ये साइंस है? पहले समझते हैं साइंस का मतलब क्या है। साइंस का मतलब होता है एक सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज जो कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को स्टडी करे। तो दो फीचर सेटिस्फाई करने जरूरी हैं, इससे पहले हम किसी चीज को साइंस बोल दें। पहली चीज सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज और दूसरी चीज कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। अब जरा सोचते हैं क्या हम अब फिजिक्स को हम साइंस क्यों बोलते हैं? क्योंकि फिजिक्स के अंदर जो भी फॉर्मूलाज होते हैं, जो भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं, बचपन में याद होगा आपको थोड़ा बहुत पढ़ते थे, तो वो बेसिकली एक कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप होते हैं कि आ, अगर इस स्पीड से कोई इस डायरेक्शन में जा रहा है तो इतने प्रेशर से काम कर रहा है तो ऐसे होगा। कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप का मतलब क्या होता है? आप based on formulas and knowledge ये चेक कर रहे हो कि ऐसा होगा तो क्या हो, उसका इफेक्ट क्या होगा, मतलब एक चीज करने से उसका इंपैक्ट क्या होगा, that is basically studied by science. जैसे हम यहाँ पर पढ़ते हैं कि एक पर्सन इस डायरेक्शन के अंदर जा रहा है और इस स्पीड से जा रहा है, तो आप टाइम कैलकुलेट कर सकते हो, इस टाइम पे वो पर्सन आपको वहां पर मिलेगा। This is studying cause and effect relationship. इसी रीजन की वजह से फिजिक्स, केमिस्ट्री, इन सबको क्या बोला जाता है, साइंस बोला जाता है। अब जरा चेक करते हैं Business Economics क्या इस डेफिनेशन को सेटिस्फाई करती है। क्या Business Economics का सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है? बिल्कुल है। वो सारे सब्जेक्ट्स जो Business Economics का पार्ट हैं, चाहे वो कॉस्ट अकाउंटिंग हो, चाहे वो एफएम हो, they represent the systematic body of knowledge. और वो क्या स्टडी कर रहे हैं? They are studying the cause and effect relationship. हम ये देखते हैं कि हम अपने प्राइस को इतना बढ़ाएंगे, कम करेंगे तो हमारे प्रॉफिट्स पे क्या फर्क पड़ेगा, हमारी डिमांड पे क्या फर्क पड़ेगा। This is basically study of cause and effect relationship only. That is why हम इकोनॉमिक्स को एक साइंस बोल देते हैं, Business Economics को। तो आपको पता होना चाहिए business economics is a science obviously, but reason भी आपको उसका पता होना चाहिए। अच्छा, अब ये जो फिजिक्स केमिस्ट्री है, दे आर एग्जैक्ट साइंस, ये इनका आंसर हमेशा सेम आता है, दैट इज वाई इनको प्रेडिक्ट किया जा सकता है। आप इजीली प्रेडिक्ट कर सकते हो क्योंकि दे आर एग्जैक्ट, ये आंसर चेंज नहीं होगा। मगर business economics is not a exact science, it is not a pure science. Why? Because it is dependent ultimately on human behaviour. And human behaviour बेशक सौ में से निन्यानवे बार एक तरह से बिहेव करें, एक बार उसकी बुद्धि सनक गई तो कुछ भी कर सकता है। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको देता हूं स्टोर वाला, कि मैं स्टोर में गया, यूजुअली हमारा कंज्यूमर बिहेवियर क्या होता है, जब तक कोई कंज्यूमर किसी चीज के अंदर यूटिलिटी नहीं देखता वो उसे परचेज नहीं करता। ये हमारा नॉर्मल कॉन्सेप्ट है। मगर let us suppose मैं आपको क्लास में एग्जांपल दिया था, मैं किसी स्टोर में गया, वहां स्टोर के मैनेजर ने बोल दिया अरे तू इस घड़ी को खरीद नहीं सकता, ये तेरी औकात से बाहर है। ईगो हर्ट हो गई, और ईगो को बचाने के चक्कर में, ईगो के चक्कर में मैंने क्या किया, वो महंगी घड़ी जो मुझे चाहिए भी नहीं थी मैंने खरीद ली। क्या ये कंज्यूमर ऐसा बिहेव कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। इसीलिए Business Economics को प्योर साइंस नहीं बोला जाता, because it is dependent on human behaviour. अच्छा, साइंस की बात अगर चल ही रही है तो यहाँ पर साइंस के बेसिस पे इकोनॉमिक्स को दो कैटेगरी में बांटा गया है, पॉजिटिव इकोनॉमिक्स और नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स। पॉजिटिव, कुछ लोग इसे पॉजिटिव साइंस बोल देते हैं, कुछ लोग इसे नॉर्मेटिव साइंस बोल देते हैं। दोनों में फर्क क्या है? जब भी हम बोलते हैं ना पॉजिटिव इकोनॉमिक्स, तो उसका मतलब क्या होता है? पॉजिटिव इकोनॉमिक्स सिर्फ फैक्ट्स को बताती है। जैसे आपको इंफॉर्मेशन पता लगी Indian economy's growth rate is minus ten percent in third quarter, this is only a fact. यहां पर कोई सजेशन नहीं दिया, यहां पर मैंने आपकी कोई जजमेंट पास नहीं करी। This is called positive economics. जब आप किसी फंडामेंटल प्रिंसिपल को या किसी इकोनॉमिक फैक्ट को स्टेट करते हो, व्हाट इज बताते हो, ये नहीं बताते क्या होना चाहिए, that is called positive economics. Normative में आप सजेशन देने लग जाते हो। जैसे कि इसी मैंने लाइन पे बोला, since GDP is minus ten percent, India should focus more on small sector, India should print more notes, India should try to increase the demand. जैसे आपने शुड बोल दिया, ऑट टू बोल दिया, मस्ट बोल दिया, आपकी एक जजमेंट आ गई। You have started prescribing something and prescriptive जैसी हो जाता है तो वो नॉर्मेटिव हो जाती है। तो सिंपल फंडा है, anything which which is only describing, descriptive है आपकी पॉजिटिव इकोनॉमिक्स, और प्रिस्क्रिप्टिव, प्रिस्क्राइब करना, सजेशन देना, वैल्यू जजमेंट्स पास करना, दैट इज नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स। बड़ी सिंपल है। अगर आपको कोई स्टेटमेंट्स दे रखी है क्वेश्चन के अंदर जहां पर भी सजेशन आता दिख रहा है, जहां पर भी किसी बंदे का इंडिविजुअल व्यू पॉइंट आता दिख रहा है, उसे बोल देना नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स। अगली चीज जो जिसका हमें ध्यान रखना है, बिजनेस इकोनॉमिक्स हमारी पॉजिटिव इकोनॉमिक्स है या नॉर्मेटिव है, इसको हमें समझना है। तो बिजनेस इकोनॉमिक्स क्योंकि हमें डिसीजन मेकिंग में हेल्प करती है, तो डिसीजन लेते समय तो आपको ऑब्वियस सी बात है, डिसीजन लेने के लिए क्या आपको वैल्यू जजमेंट पास करने पड़ेंगे या नहीं करने पड़ेंगे? करने पड़ेंगे। क्या आपको सजेशन देना पड़ेगा, नहीं देना पड़ेगा? देना पड़ेगा। तो बिजनेस इकोनॉमिक्स तो अनडाउटेडली क्या है, नॉर्मेटिव इन नेचर है। बट यहां पर भी वही सवाल आया, can we totally ignore positive economics? The answer is no. Sir why can't we ignore? Because to understand a particular problem, decision लेने के लिए प्रॉब्लम को समझना जरूरी है ना। उस प्रॉब्लम को समझने के लिए आपको फैक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं, समझने पड़ते हैं। And when you are taking the factual information that is provided by the positive economics. तो वही चीज आपको यहाँ पर लिखी मिलेगी, business economics is generally normative या प्रिस्क्रिप्टिव, ठीक है। However if the firms have to establish valid valid decision rules, they must thoroughly understand their environment. This requires study of positive and descriptive economic theory. Problem को समझने वाला काम हमें कौन करके देगा? पॉजिटिव इकोनॉमिक्स, क्योंकि वो फैक्ट्स बताएगी और उसके बेसिस पे हमें क्या करना चाहिए, डिसीजन क्या लेना चाहिए, दैट इज नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स। दोनों का हमारा यूज होता है, राइट। अच्छा जी, वापस आ जाते हैं उस पे फीचर्स पे। बिजनेस इकोनॉमिक्स साइंस पढ़ ली और हमें साइंस में भी पता लग गया कि वो पॉजिटिव इकोनॉमिक्स कम और नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स ज्यादा होती है। अच्छा, साइंस की बात चल रही है तो यहाँ पर अगली चीज दे रखी है, business economics is art. Art मतलब it depends on the application. So वो बेसिकली वो जो नॉलेज है वो माइक्रो इकोनॉमिक्स की, मैक्रो की, वो तो सबके पास होती है, बट एक अच्छा इकोनॉमिस्ट उसको बोला जाता है जो सही समय पे क्या करना चाहिए, कौन सा स्टेप लेना चाहिए वो बता सके। यानी business economics is all about how you apply that knowledge in that particular situation. इसीलिए बिजनेस इकोनॉमिक्स को एक आर्ट बोला जाता है। आर्ट हर उस चीज को बोला जाता है जो एक इंसान दूसरे इंसान से अलग कर सकता है। मैं गाना गाऊंगा तो अलग गाऊंगा, आप गाना गाओगे तो अलग गाओगे। दैट इज वाई गाने गा, गाना गाने को हम आर्ट बोलते हैं। So whenever there is a practical application we say business economics is a art.
नेक्स्ट फीचर्स हमें दे रखे हैं, ये तो हमने पढ़ लिया, it is based on micro economics. कारण क्योंकि यहाँ पर हम एक फर्म की बात कर रहे हैं, एक बिजनेस एंटिटी की बात कर रहे हैं, तो it is more focused on micro. But यहाँ पर लिखा है it incorporates elements of macro analysis also. Micro में कौन कौन सी चीजें इंपैक्ट करती हैं, मैक्रो में क्या क्या चीजें इंपैक्ट करती हैं, अगले पेज पे हम पढ़ना ही है डिटेल में, तो वो वहां पर डिस्कशन हो ही जाएगी। प्रैग्मेटिक इन अप्रोच, प्रैग्मेटिक का मतलब क्या होता है? प्रैक्टिकल। और मैंने अभी आपको समझाया business economics is all about taking the decisions at the right moment. तो थ्योरेटिकल नहीं है सब्जेक्ट, ये क्या है? प्रैग्मेटिक इन अप्रोच है। इंटरडिसिप्लिनरी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, क्योंकि एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालते समय हम अलग सब्जेक्ट, अलग अलग सब्जेक्ट्स को यूज कर सकते हैं, that is why it is called interdisciplinary. और लास्ट में आता है use of theory of market and private enterprise. Theory of market and private enterprise क्या होती है, अभी थोड़ी देर बाद कैपिटलिज्म हम पढ़ेंगे तो वहां ज्यादा डिटेल में समझ में आएगा। वैसे आपको पता होगा थ्योरी मार्केट, जब भी हम वर्ड बोलते हैं ना, मार्केट का मतलब होता है डिमांड एंड सप्लाई। जब भी आप सारी प्राइस डिटर्मिनेशन, मार्केट के अंदर क्या क्वांटिटी बिकनी चाहिए या खरीदी जानी चाहिए, वो डिमांड और सप्लाई, कंज्यूमर्स और सप्लायर्स के ऊपर छोड़ देते हो, तो that is called आपने मार्केट के ऊपर सब कुछ छोड़ दिया। एंड टिपिकली आज की डेट में मोस्ट ऑफ द सेक्टर्स के अंदर जो प्राइस डिस्कवरी हो रही है, जो प्रोडक्ट्स की सेल परचेज हो रही है, it is left to the free flow of market forces. जितने सप्लाई है, जितनी डिमांड है, उस बेसिस पे प्राइसेस डिसाइड होती हैं। अकॉर्डिंगली जब फ्री मार्केट के ऊपर छोड़ दिया जाता है तो फ्री मार्केट की कुछ थ्योरीज होती हैं, उन थ्योरीज को आपको अच्छे से समझना चाहिए and that is used in business economics. जब तक आपको मार्केट थ्योरी ना पता हो तब तक आप बिजनेस इकोनॉमिक्स में डिसीजन नहीं ले सकते। दैट इज वाई आप देखते हो जब भी फेस्टिव सीजन आता है, जैसे इन दिनों भी फेस्टिव दिवाली का सीजन गया, इंडिया के अंदर फेस्टिव सीजन इसी को बोला जाता है, शादियों का सीजन भी इस समय आता है, तो आप देखते हो प्राइसेस कुछ चीजों का डिस्काउंटेड डिस्काउंट दे दे के कम कर लेते हैं और कुछ चीजें महंगी होने लग जाती हैं। It is all a work of demand and supply which is based on market theory. तो ये हमने फीचर्स पढ़ लिए, नॉर्मेटिव और पॉजिटिव की बात भी कर ली। नेक्स्ट चीज है scope of business economics. Scope of business economics में क्या समझा रखा है कि how micro economics is impacting business economics, and फिर हमें समझा रखा है how macro economics is impacting business economics. तो एक एक करके पॉइंट पढ़ते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा है वो है डिमांड फॉरकास्टिंग का। डिमांड फॉरकास्टिंग पे वैसे तो हमारा फुल फ्लेज टॉपिक आएगा चैप्टर नंबर टू के अंदर, यहाँ पे सिर्फ थोड़ा बहुत समझा रखा है डिमांड फॉरकास्टिंग के बारे में कि ये how is it part of business economics. Demand forecasting होता क्या है, नाम से पता लग रहा है, we are trying to predict the future demand of a particular product based on two things, based on present circumstances and based on past behavior. Past में हम कितनी डिमांड ला पा रहे थे, हमारा प्रोडक्ट कितना बिक रहा था, और क्या पास्ट के सर्कमस्टेंसेस और आज के सर्कमस्टेंसेस सेम हैं या उनमें कोई चेंज आया है, इस बेसिस पर हम फ्यूचर की डिमांड को फॉरकास्ट करते हैं।
अगली चीज, क्यों फॉरकास्ट करनी है, व्हाई इज इट रेलेवेंट, हम फॉरकास्ट करके क्या करेंगे? देखो आज की डेट में कभी भी ऐसा नहीं होता कि पहले आप प्रोड्यूस कर लिया और आपने बाद में मार्केट में बेचने गए। तो demand forecasting is basically the first step of business decision making, जहां पर आप पहले ही ये डिमांड चेक कर लेते हो कि यार अप्रोक्सीमेटली मुझे इतना सामान बिक जाएगा, एंड बेस्ड ऑन दैट आप प्रोडक्शन करते हो, फिर आप प्रोक्योरमेंट करते हो, एंड अकॉर्डिंगली आपकी वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट्स भी उस हिसाब से आती हैं। So demand forecasting nowadays it is the first step. और यहाँ पर सारा कुछ बता रखा है डिमांड फॉरकास्टिंग के बेसिस पे आपका रॉ मटेरियल, लेबर, मशीन, ये सारी चीजें इस पे इंपैक्ट होंगी। यहां पर अगली चीज डिमांड फॉरकास्टिंग से ही रिलेटेड है, वो है इन्वेंट्री मैनेजमेंट। इन्वेंट्री मैनेजमेंट नाम से पता लग रहा है, इन्वेंट्री मतलब आपका जो भी स्टॉक है, चाहे वो रॉ मटेरियल का हो, चाहे वो वर्क इन प्रोग्रेस का हो, चाहे वो फाइनल प्रोडक्ट का हो। अब ये इन्वेंट्री है ना, कई बार हो सकता है जितनी हमें जरूरत है, जिससे हमारा बिजनेस स्मूथली रन हो सकता है जितने अमाउंट से, कई बार कुछ लोग उससे ज्यादा इन्वेंट्री रख लेते हैं और कई बार कुछ लोग उस लेवल से कम इन्वेंट्री रखते हैं। यानी it is very important to have the optimum level of inventory which is required to run your business. पहले देखते हैं ज्यादा इन्वेंट्री रखने के क्या नुकसान है। कोई कहेगा सर गोदाम में माल रखो, कोई दिक्कत नहीं है, क्या स्मूथ चलेगा बिजनेस। उसके दो दिक्कतें हैं। पहली चीज, जब आप बिजनेस में इन्वेंट्री ज्यादा रखते हो तो उसकी एक कैरिंग कॉस्ट होती है। कैरिंग कॉस्ट में दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक जो वेयर हाउस का कॉस्ट है, जो भी स्पेस लेने के चक्कर में आपको उस प्रोडक्ट को रखने के लिए स्पेस चाहिए, उसकी जो भी आप वेयर हाउसिंग कॉस्ट बियर करोगे दैट इज कैरिंग कॉस्ट. दूसरी चीज, इन्वेंट्री खरीद के रखने में आपकी for the time being working capital block होती है। वर्किंग कैपिटल ब्लॉक कैसे होती है? क्योंकि वो स्टॉक जब तक बिकेगा नहीं, उसको बनाने के लिए कॉस्ट तो इंकर हो गई, मगर वो जब तक बिकेगा नहीं तब तक पैसा नहीं आएगा। तो जब तक आपने वो कॉस्ट इंकर कर ली, वो पैसा 10 लाख रुपए का लेट से स्टॉक पड़ा है, वो 10 लाख रुपए कहीं और इन्वेस्ट किया होता तो आपको वहां से रिटर्न आ जाता। तो ये अपॉर्चुनिटी जो आपने मिस कर दी, that is basically called working capital cost. तो ज्यादा इन्वेंटरी का मतलब होता है ज्यादा कैरिंग कॉस्ट, यानी कि ज्यादा वेयर हाउसिंग कॉस्ट, ज्यादा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, ज्यादा वर्किंग कैपिटल कॉस्ट। इसलिए higher levels of inventory suggested नहीं होते। कम इन्वेंट्री रखने का नुकसान ये होगा कि आप जो ऑर्डर्स आपके पास आ रहे हैं, जो सेल कर सकते हो, वो मिस करनी पड़ेगी और वो प्रॉफिट आपको मिस करना पड़ेगा। साथ साथ आपके जो लॉयल कस्टमर्स हैं उनको नाराज करना पड़ेगा, इसलिए कम इन्वेंट्री भी नहीं रखना पड़ता। इसलिए इन्वेंट्री मैनेजमेंट कहीं ना कहीं डिमांड फॉरकास्टिंग से लिंक्ड है। डिमांड फॉरकास्टिंग के बेसिस पर ही आप इन्वेंट्री मैनेजमेंट का, इन्वेंट्री का ऑप्टिमम लेवल डिटरमिन कर सकते हो कि मेरे को कितनी इन्वेंट्री रखनी चाहिए। ठीक है, फिर इसका प्रोडक्शन एनालिसिस दे रखा है। प्रोडक्शन एनालिसिस में बेसिकली क्या आता है, आपके जो इनपुट्स हैं और आउटपुट्स, उनका रिलेशनशिप स्टडी करना। इसे बोलते हैं टेक्निकल रिलेशनशिप, कि मेरे प्रोडक्ट को बनाने में पहले तो आइडेंटिफाई करो कौन कौन से इनपुट्स चाहिए, कितनी लेबर चाहिए, कितनी तरह के रॉ मटेरियल चाहिए। सेकेंडली, इन सबको किस वे में कंबाइन करें ताकि मेरा डिजायर्ड आउटपुट आ जाए। कई बार हो सकता है कि यहाँ पर अलग अलग टेक्निक्स ऑफ प्रोडक्शन आ जाती है, labour intensive technique and capital intensive technique. कई बार ज्यादा लेबर कम कैपिटल लगा के भी वो प्रोडक्ट बनता है। कई बार कुछ ऑटोमेशन कर दो, जैसे कि सीए का ऑफिस का एग्जांपल मैं देता हूं, कुछ ऐसे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर्स हैं जो आधी प्रोसेसिंग, आधी रिटर्न्स वगैरह तो खुद ही बना लेते हैं, वो महंगे होते हैं, वन टाइम कैपिटल इन्वेस्ट करनी है बट उससे लेबर की रिक्वायरमेंट कम हो जाती है। तो रिटर्न बनाने के लिए सीए के ऑफिस में एक तरीका है लेबर इंटेंसिव, एक तरीका है कैपिटल इंटेंसिव, दोनों से ही कैपिटल आउट आपका आउटपुट डिजायर्ड निकल आएगा। तो पहली चीज प्रोडक्शन एनालिसिस में आप ये अलग-अलग प्रोडक्शन मिक्स बनाते हो कि किस-किस चीजों को कंबाइन करके हम डिजायर्ड लेवल बना सकते हैं। सेकंड चीज आती है हमारी कॉस्ट एनालिसिस। कॉस्ट एनालिसिस के अंदर हर वो डिजायर्ड प्रोडक्शन का आउट, अ, मिक्स जो आपने, अ, इमेजिन किया है उसकी आप कॉस्ट डिटरमिन करने लग जाते हैं and then you choose that alternative which is making that output in minimum cost. तो यहां पर कॉस्ट एनालिसिस के अंदर एक चीज तो आ गई कि आपने लीस्ट कॉस्ट ऑल्टरनेटिव लेना है, दूसरी चीज आपकी कॉस्ट भी अलग-अलग तरह की होती है, डायरेक्ट कॉस्ट अलग होती है, इनडायरेक्ट अलग होती है। तो आपको अपनी कॉस्ट का डिटेल डिस्क्रिप्शन पता होना चाहिए कि मैं कौन सी चीज को ऊपर या नीचे करूं, उससे मेरी टोटल टोटल कॉस्ट में क्या इंपैक्ट आता है। ये दोनों प्रोडक्शन और कॉस्ट एनालिसिस आ गए हैं, दोनों ही माइक्रो इकोनॉमिक्स का पार्ट है एंड डिसीजन मेकिंग में पूरी तरह से यूज होते हैं। कॉस्ट का चैप्टर हम आगे पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। Market structure and pricing policy, market structure तो, आ, चैप्टर 4 में पढ़ेंगे, monopoly, monopolistic, perfect competition, oligopoly, अलग-अलग तरह के मार्केट स्ट्रक्चर में कंपटीशन अलग होता है। अकॉर्डिंगली जो पर्सन, जो फर्म्स उन मार्केट में रहती हैं उनका बिहेवियर भी बदल जाता है, उनकी प्राइसिंग स्ट्रैटेजीज भी बदल जाती है। तो जितने भी हम डिसीजन लेते हैं mainly with regard to output, with regard to pricing, they depend on the type of market structure we are in. Secondly, pricing policies भी अलग-अलग तरह की होती हैं। एक पॉलिसी होती है कि जब आप मार्केट में एंटर कर रहे हो जानबूझ के आप अपना प्राइस बिल्कुल कम रेट पे दो, जैसे जियो ने करा, कस्टमर्स ले लिए और अब प्राइस बढ़ा रहा है, इसे बोलते हैं पेनेट्रेटिंग प्राइसिंग पॉलिसी। दूसरी प्राइसिंग पॉलिसी होती है जीप की, मैं एग्जांपल लेता हूं, जीप ने जानबूझ के प्रीमियम कार सेगमेंट में अपने आप को लॉन्च किया, वो चाहता ही नहीं था मैं, अ, 15 लाख से, अ, 20 लाख से नीचे वाली सेगमेंट के अंदर कंपीट करूं, उसने अपनी इमेज ही वही बनाई कि जीप मतलब एक premium brand. There are many other brands जो जानबूझ के अपने प्रोडक्ट के प्राइस को, रेस्टोरेंट्स का एग्जांपल ले सकते हो, बड़े-बड़े होटल चेन्स का एग्जांपल ले सकते हो, जो जानबूझ के अपने प्रोडक्ट के प्राइस को ज्यादा रखते हैं ताकि सिर्फ प्रीमियम कस्टमर्स उनके पास आए। ये सारी चीजें जो प्राइसिंग पॉलिसीज जो हमारी डिसाइड करनी होती हैं, they are part of micro economics and they lead to decision making. Resource allocation के बारे में हम डिस्कशन कर ही चुके हैं। हर फर्म के पास कैपिटल लिमिटेड है, अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी हैं, मेरे पास ऑप्शन, मेरे पास टाइम लिमिटेड है, मेरे पास रिसोर्सेज लिमिटेड है। उसी के अंदर मैं चाहूँ तो सीएस पढ़ा सकता हूँ, सीए पढ़ा सकता हूँ, अ, अ, अपना एमबीए के अंदर कोई एक दो सब्जेक्ट पढ़ा सकता हूँ, बट मुझे अपने लिमिटेड टाइम को इस तरह से यूज रख करना है कि मैं अपने फर्म के प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकूं, मैं अपने टाइम का मैक्सिमम पॉसिबल यूज कर सकूं। तो this is called resource allocation जो हर फर्म को करना होता है। Theory and capital investment decision, इसके अंदर बेसिकली हमारा क्या आ जाता है, जो लॉन्ग टर्म डिसीजन होते हैं। अब क्लास में तो मैंने पूरा एग्जांपल लिया था यमुना एक्सप्रेस वे का कि ये लंबे लंबे प्रोजेक्ट्स होते हैं, यहाँ पे मैं पूरा एग्जांपल फिर से नहीं ले रहा, I think आपको याद आ गया होगा। यहाँ पर बेसिकली कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिसीजन ये होते हैं जहां पर अपफ्रंट आप एक खर्चा कर देते हो करोड़ों रुपए में और उसकी रिकवरी धीरे धीरे रेवेन्यू के रूप में होती है। कैश फ्लोज बोलते हैं उन्हें फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। धीरे धीरे आपको कैश इनफ्लोज आते हैं। अब जब इतने लॉन्ग टर्म डिसीजन होते हैं ना, तो यहाँ पर आपकी प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर और वो सब जो पढ़ते हो आप time value of money mathematics में, वो सारे कॉन्सेप्ट यूज होते हैं। ये प्रैक्टिकली आप करोगे CA Inter में, यहाँ सिर्फ बता रखा है कि इन डिसीजंस को लेते समय जो भी कैलकुलेशंस करनी पड़ती हैं, अलग अलग टेक्निक्स होती हैं अलग अलग प्रोजेक्ट्स को चेक करने के लिए, उनकी वायबिलिटी को चेक करने के लिए, वो सारी माइक्रो इकोनॉमिक्स का पार्ट है। Cost accounting, sorry financial management यानी कि माइक्रो इकोनॉमिक्स माइक्रो लेवल की बात है, और वो हमारी अल्टीमेटली Business Economics का पार्ट मानी जाती है। Next is profit profit analysis. Profit analysis में ये हो जाता है कि आपका प्रॉफिट कौन कौन से सोर्सेज से आ रहा है और हर प्रॉफिट जो बिजनेस है आपका उसमें क्या क्या मार्जिन्स हैं। आपने बचपन में पढ़ा होगा ना, बचपन मतलब बारहवीं क्लास में, इलेवेंथ क्लास में रेशियो एनालिसिस, वहां पर आप ये चेक करते हो कि मेरा प्रॉफिट तो आ गया ठीक है, मगर प्रॉफिट कहां से आया, प्रॉफिट के परसेंटेजेस क्या हैं in relation to my sales, इन सबको चेक करने को बोलते हैं प्रॉफिट एनालिसिस। जैसे आप रिसेंटली अगर देखोगे आईटीसी इंडियन टोबैको कंपनी के रिजल्ट्स आए, वो कंपनी कंटिन्यूअसली करोड़ों का प्रॉफिट कमाती है, पंद्रह बीस हजार करोड़ का प्रॉफिट कमाती है, मगर इस बार उसके प्रॉफिट में कुछ खास बात थी। खास बात यह थी कि जो उसका सिगरेट बिजनेस है उसकी प्रॉफिटेबिलिटी मार्जिन्स गिर भी गई, फिर भी लोगों को टेंशन नहीं थी क्योंकि उसका जो एफएमसीजी बिजनेस है जो कि इमर्जिंग बिजनेस है वहां पे ऑपरेटिंग मार्जिन्स इंप्रूव हो गई। मार्जिन इंप्रूव करने का मतलब ये नहीं है कि उसका प्रॉफिट सिगरेट से ज्यादा हो गया, वहां पर in relation to the percentage of sales now they are able to generate more percentage of profit, that was considered as a very positive sign और उस वजह से शेयर भागे जा रहा है उस कंपनी का। तो ये प्रॉफिट एनालिसिस होता है कि आपके बिजनेस में कौन कौन सी स्ट्रीम्स हैं, वो किस लेवल का प्रॉफिट दे रहे हैं। एक बिजनेसमैन को पता होना चाहिए वाइल रनिंग द बिजनेस कि उसका प्रॉफिट किन चीजों से इंपैक्ट हो रहा है। Last is risk and uncertainty analysis. जब भी आप लॉन्ग टर्म डिसीजंस लेते हो तो आप कुछ एजम्पशंस लेनी ही पड़ती हैं, आपको प्रोबेबिलिटीज लेनी ही पड़ती हैं। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ हाईवे का। लेट से मैंने आज इंकर कर लिया बीस हजार करोड़ खर्च करके एक हाईवे बना लिया, अब मुझे टोल कलेक्शंस आएंगी धीरे धीरे करके। अब इनिशियली मैंने एस्टिमेट लगाए होंगे कि मेरे पास बीस साल का कॉन्ट्रैक्ट है टोल इकट्ठा करने का, हर साल इतने व्हीकल गुजरेंगे, उनसे मैं इतना टोल इकट्ठा करूंगा और मेरी ये कॉस्ट प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर वगैरह लगाने के बाद, टाइम वैल्यू को कंसिडर करने के बावजूद मैं इतना प्रॉफिट कमा लूंगा। बट what if उन दो सिटीज के बीच में जिनको मैं हाईवे से कनेक्ट कर रहा था वहां पर फ्लाइट उड़ने लग जाए, वहां पर इंडियन रेलवेज कोई सुपर फास्ट ट्रेन निकाल दे, हो सकता है लोग बाय रोड ट्रैवल ही ना करें और आपकी सारी कैलकुलेशंस बेकार हो जाएं। There is an inherent risk in everything. तो जब हम कैलकुलेशंस करते हैं स्टार्टिंग में, हम इनहेरेंट रिस्क को कंसीडर करके चलते हैं। ये सब भी आप आगे जाके सीखोगे, जिसके अंदर आपके अंदर स्टैंडर्ड डेविएशन का कॉन्सेप्ट आपका यूज होगा। तो मैंने आपको शॉर्ट में सारे ये सारे चीज़ें बता दी, मैं विद एग्जांपल आपको समझा रहा था ताकि आपको थोड़ी प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन ज़्यादा लग जाए। But as I said in class, ये सारे पॉइंट्स हैं ना, प्रैक्टिकली इनकी सारी चीज़ें आपको इंटर और फाइनल में सिखाई जाती हैं। यहाँ पर सिर्फ आपको बताया जा रहा है कि Business Economics में क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको आगे सिखाई जाएंगी। अगली चीज़ हमें दे रखी है कि जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है वो कैसे Business Economics को इंपैक्ट कर रहा है। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात बड़ी सिंपल सी है। हमने पढ़ा था मैक्रो इकोनॉमिक्स में जो ओवरऑल एनवायरनमेंट चल रहा है इकोनॉमी के अंदर, उसके बेसिस पर हमें अपने डिसीजंस को बदलते रहना पड़ता है, हमें अपने बिजनेस को मॉडिफाई करते रहना पड़ता है। जैसे एग्जांपल दे रखे हैं टाइप ऑफ इकोनॉमिक सिस्टम, हमारा कंट्री मिक्स्ड इकोनॉमी है, कुछ कंट्रीज कैपिटलिज्म है, कुछ सोशल सोशल सोशलिस्ट इकोनॉमीज है। हर बिजनेस को उस कंट्री के हिसाब से गवर्नमेंट इंटरवेंशन को ध्यान में रखना पड़ता है एंड अपनी पॉलिसीज को बदलना पड़ता है। अभी हम जब तीनों सिस्टम पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या डिफरेंस होता है इन इकोनॉमिक सिस्टम में, जिसकी वजह से हमारी डिसीजन मेकिंग चेंज हो जाती है। Stage of business cycle, boom के समय बिजनेस का आ, आ, सोच अलग होती है, रिसेशन के समय अलग होती है। हो सकता है पिछले साल तक मेरी सोच अलग थी क्योंकि मैं बिजनेस ग्रो करने की सोच रहा था, अब क्योंकि रिसेशन चल रहा है, बिजनेसेस बंद हो रहे हैं, मेरी सोच बदल गई है, मैं डिफेंसिव हो गया, मैंने कहा अब अपने बिजनेस को संभालना है, ग्रोथ भूल जाओ, अब तो वही सेम लेवल्स अचीव हो जाएं या 5-10% कम हो सिर्फ, वहीं पर ही हमें सस्टेन करना है। That is the thing. Her decision आपका बदलता है डिपेंडिंग ऑन इकोनॉमी में रिसेशन चल रहा है या फिर बूम चल रहा है। फिर general trends in national income, employment, pricing, saving etcetera, जो भी लग्जरी गुड्स बेचने वाली चीजें हैं वो ये चेक करती हैं उस पर्टिकुलर कंट्री में जहां पर वो अपने प्रोडक्ट को लॉन्च कर रही हैं, वहां इनकम लेवल्स बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं and so on. Similarly government की अलग अलग तरह की पॉलिसीज हैं जिनमें चेंज आता है और इस पे हमारे पे इंपैक्ट आ जाता है। बेस्ट एग्जांपल आपने टिकटॉक का देखा ही थी, अच्छी खासी ऐप चल रही थी, बहुत बढ़िया सॉलिड बिजनेस मॉडल था, एडवर्टाइजमेंट इनकम्स हजारों करोड़ों में आ रही थी, मगर एक गवर्नमेंट इंटरवेंशन आ गई गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट ने अपनी पॉलिसी बदली और उसको बैन होना पड़ा। सो दिस आर एग्जाम्पल्स. इसके अलावा सोशल पॉलिटिकल एनवायरनमेंट आपने बेस्ट एग्जांपल देखा। अगर आप न्यूज़ ट्रैक करते हैं, जैसे यूएस के अंदर जो बिडेन जीता है और स्टेबल, कहीं ना कहीं उनको पता लगा कि अब स्टेबिलिटी आ गई और वो ज़्यादा डिसीजंस भी अपनी मर्जी से नहीं ले पाएंगे। दूसरी तरफ से रिपब्लिकन्स का भी चेक रहेगा सेनेट के अंदर, मार्केट धड़ाधम दौड़ी है। इसका मतलब उनको ये था कि अब बैलेंस्ड डिसीजन मेकिंग होगी, यानी एक कंट्री के अंदर स्टेबिलिटी है या स्टेबिलिटी नहीं है उसके बेसिस पे मार्केट्स रिएक्ट करती हैं, बिजनेसेस रिएक्ट करते हैं, because it has a major impact on businesses. Businesses काफ़ी सारे डिसीजन इस बात पे डिपेंड कर रहे होते हैं कि एक पर्टिकुलर कंट्री की पॉलिटिकल सिचुएशन स्टेबल है या अनस्टेबल है। तो ये मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया कि मैक्रो इकोनॉमिक्स की कौन सी चीजें आपके बिजनेस डिसीजन मेकिंग में इंपैक्ट करती हैं। रटने की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं बार बार इतनी एक्सप्लेनेशन इसलिए दे रहा हूं ताकि आपके दिमाग में ये पॉइंट सेट हो जाए और आपको कहीं ना कहीं वर्ड पढ़ते ही उसका मतलब समझ में आ जाए कि ये चीज हमने क्या डिस्कस करी थी क्लास के अंदर, आ, आपको आसानी से याद हो जाएगा, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सेकंड चीज, अब हमारा एक तरह से ये first part of the chapter था। Second part of the chapter है बेसिक्स बेसिक प्रॉब्लम्स यानी कि central problems of the economy और तीन अलग अलग तरह के इकोनॉमिक सिस्टम यानी कि capitalism, socialism and mixed economy. पहले हम पढ़ते हैं सेंट्रल प्रॉब्लम्स, बेसिक प्रॉब्लम्स। इन्हें सेंट्रल प्रॉब्लम्स क्यों बोला जाता है? इनके अलावा भी प्रॉब्लम्स होंगी इकोनॉमी में, मगर ये वो प्रॉब्लम्स हैं जिनको जिनका सॉल्यूशन हर इकोनॉमी को पक्का पक्का करना है, और ये वो प्रॉब्लम्स है जो हर इकोनॉमी फेस करती करती है। There can be certain problems which are peculiar to India, there can be certain problems which are peculiar to US, मगर ये ऐसी चार प्रॉब्लम्स हैं जो हर इकोनॉमी फेस करेंगी करेंगी। कौन सी हैं? तीन तो आप ट्वेल्थ क्लास, इलेवेंथ क्लास में पढ़ के आते हो, what to produce, how to produce, for whom to produce. Fourth problem क्या भी देखेंगे, पहले इन तीनों को डिस्कस कर लें। व्हाट टू प्रोड्यूस, नाम से पता लग रहा है, व्हाट टू प्रोड्यूस प्रॉब्लम के अंदर हम ये देख रहे हैं, एक कंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, एक कंट्री ये डिसाइड कर रही है कि उसको कौन कौन से गुड्स बनाने हैं। पहली चीज what goods and services are to be produced, secondly what quantity of goods and services are to be produced. ये भी डिसाइड करना है कौन से, और ये भी डिसाइड करना है कितने। अब ये पर्टिकुलर चीज कंट्री कैसे डिसाइड करती है? ऐसा तो है नहीं फाइनेंस मिनिस्टर आके गुड्स की लिस्ट दे देती है कि ये ये बनाएंगे, ऐसा नहीं होता। हमारे देश के अंदर जैसे बजट आता है तो इस पर्टिकुलर केस के अंदर हर कंट्री के अंदर जो रिसोर्सेज हैं पूरे देश के, वो किस तरफ चैनलाइज करने हैं वो डिसाइड किया जाता है। जैसे बजट के समय अगर हमारी कंट्री ने कह दिया एजुकेशन को हम 20,000 करोड़ एलोकेट कर रहे हैं, डिफेंस को हम 50,000 करोड़ एलोकेट कर रहे हैं, तो वहां से डिसीजन होने लग गया कि अब डिफेंस सेक्टर में कितनी खरीदारी की जाएगी, कितनी प्रोडक्शन होएगी, एजुकेशन सेक्टर के अंदर कितनी की जाएगी। So that is how we decide what quantity of goods and services and at what quantity. देखो रिसोर्सेज हमारे पास लिमिटेड है और हमें ये डिसीजन लेना पड़ेगा कि इन रिसोर्सेज से कौन से गुड्स कितने कितने बनाएं। हर गुड्स की अनलिमिटेड क्वांटिटी नहीं बना पाएंगे, इसीलिए इस प्रॉब्लम को कई बार हम बोलते हैं problem of allocation. What to produce का जब भी जिक्र आएगा ना, it is nothing but allocation problem. Limited resources से डिसाइड कर रहे हो कौन से गुड्स बनाने हैं, कितनी क्वांटिटी में बनाने हैं। अब ये डिसाइड कैसे करती है country? Depending on economic system her country अलग तरह से डिसीजन लेती है, ठीक है जी। मेन क्राइटेरिया जो दिमाग में होता है वो होता है मैक्सिमाइज एग्रीगेट यूटिलिटी, यानी कि आपको इस तरह से गुड्स एंड सर्विसेज बनानी है मैक्सिमम पॉसिबल लोग सेटिस्फाई हो और उनकी सेटिस्फेक्शन लेवल हाई हो। कंट्री को डिफेंस भी चाहिए बाकी कंट्री से प्रोटेक्ट करने के लिए, कंट्री को एजुकेशन भी चाहिए, मेडिकल भी चाहिए, कंट्री में लोग सब्सिडीज भी मांगते हैं। इन सारी चीजों को इस तरह से बैलेंस आउट करना है कि लोगों की सेटिस्फेक्शन लेवल मैक्सिमम पॉसिबल हो। मैक्सिमम पॉसिबल ही हम अचीव करा सकते हैं क्योंकि सारी वांट्स तो वैसे भी लिमिटेड रिसोर्सेज से सेटिस्फाई हो नहीं पाएंगी। तो this is problem of allocation. फिर आता है how to produce. How to produce की समस्या है बेसिकली कि हमें गुड्स को कौन सी टेक गुड्स या सर्विसेज को कौन सी टेक्निक से बनाना है। टेक्निक दो ही है, Labour intensive technique and capital intensive. Labour intensive technique basically word labour use होता है, बट लेबर इंटेंसिव टेक्निक का जनरल मतलब होता है जहां पर हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को बढ़ा देते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर को अवॉइड कर लेते हैं। तो हम कहते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर चलता रहे मगर हम करोड़ों में इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे। On the other hand capital intensive technique होती है जब हम एक लमसम कॉस्ट करके कोई एडवांस टेक्नोलॉजी, कोई बढ़िया मशीन खरीद लेते हैं और उसके बाद हमारे रेवेन्यू खर्चे कम हो जाते हैं। वहां पर हमें लेबर की रिक्वायरमेंट और छोटे छोटे रॉ मटेरियल की पावर कंजम्पशन वगैरह सब कम हो जाती है। दोनों ही टेक्निक अच्छी हो सकती है या बुरी हो सकती है। एक कंट्री को ये डिसीजन लेना कि हमें कौन सी टेक्निक अडॉप्ट करनी है, उस समय वो ये सिंपल सी चीज देखती है उसके पास कौन से रिसोर्सेस की अबंडेंस है, क्योंकि जिस भी रिसोर्स की अबंडेंस होएगी उसका प्राइस कम होगा, प्राइस कम होगा तो मैक्सिमम एफिशिएंसी आएगी। जैसे इंडिया, इंडिया में लेबर की तादाद ज़्यादा है, कैपिटल की क्वांटिटी कम है। कैपिटल के लिए हम फिर भी फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर डिपेंडेंट रहते हैं, इंटरनल हमारी इन्वेस्टमेंट इतनी ज़्यादा नहीं होती है। तो basically India is a labour intensive, labour surplus economy, इसीलिए यहाँ पर सजेस्टेड क्या है, लेबर इंटेंसिव टेक्निक सजेस्ट करती है गवर्नमेंट, जानबूझ के उसे प्रमोट करती है, बिकॉज लेबर ज़्यादा होने की वजह से लेबर इंटेंसिव टेक्निक सस्ती भी पड़ती है एंड लोगों को भी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। That is why it all depends on the availability of the resources and the respective cost. Third है फॉर हुम टू प्रोड्यूस, किसके लिए बनाना है। अब सुन के ऐसा लगता है सर क्या सरकार बताएगी या कोई हमें बताएगा कि किस किस के लिए बनाना है, और सर साल की स्टार्टिंग में कौन ही डिसाइड करता है हम किसके लिए बना रहे हैं। फॉर हुम टू प्रोड्यूस ना कभी भी ऐसे नहीं करते कि आप किसके लिए बना रहे हो, ये डिसीजन ऑटोमेटिकली हो जाता है जब आप व्हाट टू प्रोड्यूस का डिसीजन ले रहे होते हो। सर कैसे? जब आप ये प्रोड्यूस कर, ये डिसाइड करते हो ना मुझे ये प्रोडक्ट बनाना है, टिपिकली उस प्रोडक्ट के यूजर्स डिफाइंड ही होते हैं। जैसे कि आप ज्यादा से ज्यादा होटल, होटल्स में खर्चा कर रहे हो, लग्जरी गुड्स बना रहे हो, तो आपको पता ही है ना आप हाई इनकम क्लास या हायर मिडिल क्लास को केटर कर रहे हो। ऑन दी अदर हैंड आप ऐसे गुड्स बना रहे हो जो टिपिकली पुअर पीपल या लोअर मिडिल क्लास वाले कंज्यूम करते हैं, तो वो गुड्स जैसे ही आपने डिसाइड करे तो वो ये भी डिसाइड हो गया ये किसके लिए बन रहा है। So for whom to produce is basically a problem of distribution, how you distribute your goods and services, इसे बोलते हैं for whom to produce, and it is connected to the problem of what to produce. While you are solving the problem of what to produce, you automatically uh, solve the problem of for whom to produce. अच्छा, for whom to produce को डिसाइड करते समय अलग-अलग इकोनॉमीज की अलग-अलग सोच होती है। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी कहती है प्रॉफिट कमाना मेन एम है, इसीलिए उस बंदे के लिए बनाओ जो हमें ज्यादा से ज्यादा पे कर सके ताकि हमारे प्रॉफिट ज्यादा से ज्यादा हो। सोशलिस्ट इकोनॉमी कहती है प्रॉफिट्स गए भाड़ में, सोशल वेलफेयर करना है, तो वो फॉर हुम टू प्रोड्यूस में कहती है सबके लिए बनाओ, एक जैसा बनाओ ताकि सब एक minimum standard of living achieve कर सकें। तो फॉर हुम टू प्रोड्यूस की problem it basically depends on कौन सी तरह की इकोनॉमी के अंदर आप हो। तो तीन प्रॉब्लम्स तो हमें पता है। अगली चीज आती है what, what is the provision for economic growth. Next चीज हमारी जो यहां पर आ रही है कि इकोनॉमिक ग्रोथ करने के लिए हमारे पास क्या प्रोविजन है। अब यहां पर सबसे बड़ी बात आती है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर Consumption expenditure versus investment expenditure, consumption expenditure versus investment expenditure. यहां पर ये वाली बात आ जाती है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर में फर्क क्या है। जितना ज्यादा आप कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करते हो ना, आज तो आप लोगों की जेब में पैसा डाल देते हो, but you have less amount to invest. Invest मतलब आप कैपिटल एसेट्स जनरेट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से फ्यूचर में आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज नहीं हो पाएगी, फ्यूचर में आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ कम रहेगी। ऑन the other hand अगर आप सारा कुछ इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर में करने लग गए, आप सेव कर करके इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करते जा रहे हो, तो जो प्रेजेंट वेलफेयर है, प्रेजेंट कंजम्पशन है लोगों की, वो कम हो जाएगा। तो हर इकोनॉमी को डिसाइड करना होता है कितना हमें कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करना है, कितना इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करना है, और दोनों ही इक्वली इंपॉर्टेंट है। आज सुधारने के लिए कल को बिगाड़ नहीं सकते, कल सुधारने के लिए आज को बिगाड़ नहीं सकते। अगेन यहां पर अभी आगे डिस्कस करेंगे, हर तरह की इकोनॉमी इस डिसीजन को लेते समय अलग यार्डस्टिक को अपनाती है। ठीक है जी। सो बेसिकली जब भी आप ना प्रोविजन फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ मतलब कितना आज खर्च करना है वर्सेस कितना हम सेव करें, सेव, सेविंग्स अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट्स बन जाती हैं, इन्वेस्टमेंट से कैपिटल फॉर्मेशन होती है, एंड कैपिटल फॉर्मेशन से future production of goods and services बढ़ जाती हैं। इन दोनों के बीच में एक बैलेंस बिठाना होता है हमें, राइट। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। अब आए हम इकोनॉमिक सिस्टम। जब हम बोलते हैं economic system, basically it refers कि गवर्नमेंट की कितनी इंटरवेंशन है बिजनेस एक्टिविटीज के अंदर, एंड जो बेसिकली जितने भी डिसीजन मेकिंग है, इकोनॉमिक डिसीजंस हैं खरीदने के बेचने के, वो क्या फ्रीली लोग ले रहे हैं, लोग मतलब buyers and consumers are free to take the decisions, या वहां पर गवर्नमेंट के इंटरवेंशन है। Is everything being administered और it is left to the free will of people? If it is left to the free will of people, it is a capitalist economy. And if there is a, if there is a, if it is totally being centrally planned, एक सेंट्रल अथॉरिटी है जो सब कुछ कंट्रोल कर रही है, प्राइसेस डिसाइड कर रही है, डिसाइड कर रही है तुम क्या कंज्यूम करोगे, कितनी क्वांटिटी करोगे, तुम क्या बेच सकते हो, then it is a socialist economy. And अगर दोनों को कंबाइन कर दिया जाए, यानी कि लोग फ्री भी हैं बट गवर्नमेंट थोड़ा बहुत इंटरवीन भी कर रही है, it is mixed economy, as simple as that. तो बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, और वर्ल्ड इन तीन तरह की इकोनॉमीज में डिवाइडेड है। आज की डेट में कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, कैपिटलिज्म ज्यादा चल रही है दुनिया के अंदर, तो लोग कैपिटलिज्म की तरफ टिल्ट करते जा रहे हैं। जो मिक्स्ड इकोनॉमीज है ना, वो भी कैपिटलिज्म की तरफ ज्यादा झुकाव है उनका, यानी फ्री मार्केट फोर्सेस की तरफ ज्यादा वो एनकरेज्ड है, गवर्नमेंट इंटरवेंशन कम होती जा रही है। ऑन द अदर हैंड बहुत कम इकोनॉमीज बची हैं जो सोशलिस्ट इकोनॉमीज कहलाई जाती है। इनफैक्ट प्योर सोशलिस्ट इकोनॉमी तो कोई भी नहीं है इस समय दुनिया में। वो तो यूएसएसआर नाम की एक कंट्री हुआ करती थी पहले, जिसके अंदर रशिया मेन कंपोनेंट होता था। जैसे ही यूएसएसआर खत्म हुई, अब प्योर सोशलिस्ट नहीं है। फिर भी अगर आपने एग्जांपल लेने हैं सोशलिज्म के, North Korea is an example, China is an example, Cuba is an example, these are still socialist economies to some extent. Mixed economy India हो गई, और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी जिनको हम बोलते हैं, US is a capitalist economy, UK is a capitalist economy, most of the European countries are basically capitalist economies. अब इनके एक एक करके फीचर्स देखते हैं और कंपैरिजन पता कर लेते हैं। पहला हमारा है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी।
कैपिटलिस्ट इकोनॉमी की बात करें तो ये वो तरह की इकोनॉमी है जिसके अंदर गवर्नमेंट की इंटरवेंशन ऑलमोस्ट निल होती है। ऑलमोस्ट निल मतलब थोड़ी बहुत तो इंटरवेंशन होगी to maintain the law and order, एक जुडिशियल सिस्टम मेंटेन करने में हेल्प करने के लिए, टू दैट एक्सटेंट एक गवर्नमेंट की इंटरवेंशन होगी। Otherwise everything is left to the free play of market forces. Market forces बोले तो demand and supply. So basically buyers are free to take their own decisions, sellers are free to take their own decisions, and that is how the market runs, the decisions are taken. तो अब इस पर्टिकुलर केस के अंदर, अ, क्योंकि सब कुछ हम, हम गवर्नमेंट की इंटरवेंशन बहुत कम है, इसीलिए इसके नाम होता है फ्री मार्केट इकोनॉमी और लेजी फेयर इकोनॉमी। लेजी फेयर का मतलब होता है मिनिमम गवर्नमेंट इंटरवेंशन। कुछ एग्जांपल्स दे रखे हैं यहाँ पर, बेसिकली यूएस, यूके, जर्मनी, जापान, इस तरह के एग्जाम्पल दे रखे हैं जहाँ जो टिपिकली कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है। ऐसा नहीं है इनके अंदर गवर्नमेंट की इंटरवेंशन बिल्कुल नहीं होती, बहुत ही कम होगी, इसलिए इनको मिक्स्ड इकोनॉमी ना बोल के कैपिटल इकोनॉमी बोला, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी बोला जाता है। अब यहाँ पे फीचर्स दे रखे हैं कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के। पहला फीचर है यहाँ पर there is a right to private property. लोग अपनी प्रॉपर्टी अपने नाम पे ओन कर सकते हैं। You can hold shares in of companies in your own name, you can hold immovable properties in your own name. तो आपके पास प्रॉपर्टी राइट्स यहाँ पर होते हैं। सर प्रॉपर्टी ऐसी भी कंट्रीज हैं जहाँ पे प्रॉपर्टी राइट्स नहीं होते। यस, सोशलिज्म के अंदर वहां पर जो भी प्रॉपर्टी है ना वो कलेक्टिव ओनरशिप में होती है। सोशलिज्म में वहां पर स्टेट ओन्स द प्रॉपर्टी, और स्टेट, स्टेट मतलब जो गवर्नमेंट है वो owns the property on behalf of everyone. So इसे बोलते हैं कलेक्टिव ओनरशिप का कॉन्सेप्ट। जबकि इंडिया में भी we are used to the concept of private property. हम बोलते हैं ये मेरा घर है, मेरी गाड़ी है, क्योंकि हम उसके टाइटल को अपने पास रख सकते हैं। Secondly freedom of enterprise. Freedom of enterprise का मतलब होता है कोई भी पर्सन किसी भी तरह की इकोनॉमिक एक्टिविटी करने के लिए फ्री है। अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए हो, जरूरी नहीं है आपको सीए से रिलेटेड प्रैक्टिस ही करनी है। आप चाहो तो कोई बिजनेस कर सकते हो, आप चाहो तो कुछ ना भी कर सकते हो। तो this is called freedom of enterprise that state यानी कि सेंट्रल अथॉरिटी ये डिसाइड नहीं करती आपको क्या बेचना है, कौन से बिजनेस में जाना है। Everything is decided by the people themselves. Second is third is freedom of economic choice. Economic choice का मतलब जब आप एक कोई एक्टिविटी कर रहे हो उसके अंदर क्या डिसीजन लेना है, आपने क्या बेच, आपने डिसाइड कर लिया मेरे को बिजनेस करना है, किस चीज का बिजनेस करना है, उस चीज के अंदर भी क्या बेचना है, क्या नहीं बेचना, कैसे बेचना है, कहां पर बेचना है, all these decisions are up to you. So one is freedom of enterprise कि आप क्या करना चाहते हो। Second is economic of, uh, freedom of economic choice, यानी उसको करते समय जो एवरीडे बेसिस पर डिसीजन लेने होते हैं वहां पर गवर्नमेंट की इंटरवेंशन नहीं होती। Third, fourth is profit motive. क्योंकि हर चीज लोगों के ऊपर छोड़ दी जाती है तो यहां पर जो भी सप्लायर्स हैं वो सारा बिजनेस इस सोच को लेकर कंडक्ट करते हैं कि उनको प्रॉफिट मैक्सिमम रखना है। प्रॉफिट मैक्सिमम रखने के लिए वो अपनी रेवेन्यू को हाईएस्ट रखना चाहते हैं और अपने कॉस्ट को मिनिमम रखना चाहते हैं। That is how the entire market is driven, profit motive driven.
यहाँ पर एक और चीज आती है कंज्यूमर सॉवरेनिटी। सॉवरेनिटी का मतलब होता है free to take their decisions. Consumers को हम यहाँ बाउंड नहीं कर रहे कि तुम्हें इसी सप्लायर से खरीदनी है या तुम्हें ये लिमिटेड प्रोडक्ट्स खरीदने हैं। Consumers are free to purchase anything in the market accordingly, क्योंकि कंज्यूमर्स का एब्सोल्यूट फ्रीडम है, इसलिए जितने भी प्रोड्यूसर्स हैं वो कंज्यूमर्स को खुश करने के लिए, कंज्यूमर्स को सेटिस्फाई करने के लिए अपने प्रोडक्ट्स को मॉडिफाई करते रहते हैं और उन्हीं के हिसाब से बनाते हैं। तो अल्टीमेटली we से consumer is the king under capitalism. Why? Because all the producers try to supply only those products which are demanded by consumers. Consumer का टेस्ट प्रेफरेंस चेंज होता है और उधर से प्रोड्यूसर्स चेंज हो जाते हैं। सो अल्टीमेटली कौन ड्राइव कर रहा होता है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को? कंज्यूमर ड्राइव कर रहा होता है। Next is competition. यहाँ पर कंपटीशन बहुत ज्यादा होता है। मेनली पहला कंपटीशन है सप्लायर्स का सप्लायर्स के साथ, वो कंपटीशन तो है ही है। एक और तरह का कंपटीशन यहाँ पर होता है रेसिपिएंट बायर्स का भी बायर्स के साथ कंपटीशन होता है। ये आप सोचोगे सर बायर बायर का कंपीट कब कर रहा है? जब कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट लिमिटेड क्वांटिटी के अंदर होता है, वहां पर बायर्स भी आपस में क्या करने लग जाते हैं, कंपीट करने लग जाते हैं एक प्रोडक्ट के लिए। जैसे आपने देखा होगा हमारे यहाँ पर लिमिट, कई बार कुछ प्रोडक्ट लिमिटेड टाइम के लिए अवेलेबल होते हैं, क्योंकि वो लिमिटेड टाइम के लिए अवेलेबल होते हैं इसी वजह से बायर्स आपस में लड़ लड़ के वो सामान लेने की कोशिश कर रहे होते हैं, which is typically in case of sale and everything. तो वहां पर बायर्स भी आपस में कंपीट कर रहे हैं क्योंकि buyers are also free to take their decision, suppliers are also free to take their decision. अच्छा, यहाँ पर कंपटीशन की वजह से एक आगे डीमेरिट भी आएगा कि बिकॉज ऑफ दिस कंपटीशन बहुत सारा एक्सपेंडिचर एडवर्टाइजमेंट पे करना पड़ता है। इसे वेस्ट एक्सपेंडिचर बोला जाता है क्योंकि इससे देखा जाए कहीं पर भी हम प्रोडक्शन कैपेसिटी को नहीं बढ़ा रहे। This is only to sell the products which have already been produced. तो जो चीज बन गई है उसको बेचने के लिए आप एडवर्टाइजमेंट करते हो, that is why advertisement is considered to be a wasteful expenditure due to competition. आखिरी चीज एब्सेंस ऑफ गवर्नमेंट इंटरफेरेंस, मैंने आपको बताया ही यहाँ पर कंप्लीट जीरो इंटरफेरेंस, ऐसा तो नहीं बोल सकते गवर्नमेंट को rule and law and order को देखना है, तो कई बार वो काम करते समय इनडायरेक्टली बिजनेस में इंटरफेरेंस आ जाता है। बेस्ट एग्जांपल मैं यूएस का लेता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने क्या किया था, अपनी यूएस की सिक्योरिटी को बचाने के लिए वहां पर वीजा नॉर्म्स को चेंज कर दिया। जैसे ही वीजा नॉर्म्स को चेंज किया तो इनडायरेक्टली बिजनेसेस पे इंपैक्ट आ गया वहां पर। तो वहां ऑल्दो वहां पर गवर्नमेंट की इंटरवेंशन मिनिमम है, बट टू सर्टन एक्सटेंट कई बार इंटरवेंशन हो जाती है इनडायरेक्टली। फिर है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी अपने तीनों सॉरी चारों जो प्रॉब्लम है, सेंट्रल प्रॉब्लम हमने भी देखी, उनको सॉल्व कैसे करती है। तो यहाँ पर बड़ा सिंपल है, व्हाट टू प्रोड्यूस वाली प्रॉब्लम सॉल्व करते समय, व्हाट टू प्रोड्यूस मतलब अपने रिसोर्सेज को कहाँ एलोकेट करना है, वहां पर एक ही चीज होती है, to earn as much profit as possible. Supplier कहते हैं उतना प्रॉफिट कमाना है जितना ज्यादा से ज्यादा कमा सकते हैं। कंज्यूमर्स मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन डिराइव करना चाहते हैं, तो व्हाट टू प्रोड्यूस का जो डिसीजन है ना, कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली कंज्यूमर्स ही डिसाइड कर रहे होते हैं। क्यों? हर सप्लायर जो प्रॉफिट कमाना चाहता है वो वही प्रोडक्ट बनाएगा जो कंज्यूमर ज्यादा से ज्यादा खरीदे।
एंड कंज्यूमर्स को इंप्रेस करने के चक्कर में ultimately who is driving, who is deciding what is to be produced, it is the consumer. जो कंज्यूमर डिमांड करता है सप्लायर्स प्रॉफिट मोटिव के चक्कर में वही बनाना शुरू कर देते हैं। Secondly, deciding how to produce, labour intensive, capital capital intensive, क्योंकि यहाँ पर प्रॉफिट मोटिव ही मेन ऑब्जेक्टिव है, तो जिस भी इंटेंसिव टेक्निक के अंदर कॉस्ट मिनिमम आ रही होती है हम उस टेक्निक को अडॉप्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मिनिमम कॉस्ट उसी टेक्निक को हम अडॉप्ट कर लेंगे। Third, deciding for whom to produce. For whom to produce decide करते समय we will produce only those products which are purchased by people having paying capacity. तो इसका मतलब अगर एजुकेशन, लो कॉस्ट एजुकेशन है, जेनरिक मेडिसिन जो सब खरीद सकें, ऐसी प्रोडक्ट कोई भी बनाना पसंद नहीं करेगा, क्योंकि यहां पर वो लोग कस्टमर्स होंगे जो पे कम कर पाते हैं। ऑन the other hand हर बंदा वो प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करेगा जो पेइंग कैपेसिटी वाले लोग पे कर सके। Nobody wants to open a dhaba, everyone wants to open a very good restaurant जहां पर आ, कोई पर्सन आए तो मिनिमम दो तीन हजार रुपए का बिल बना के जाए। ठीक है जी। Last, deciding about consumption, saving and investment. मैंने आपको बोला था जब भी हम इकोनॉमिक ग्रोथ की बात करते हैं there is a dilemma, consumption expenditure versus कितना इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करना है। अब investment is typically dependent on saving. आपकी जो प्रेजेंट इनकम है या तो आप कंज्यूम करोगे या सेव करोगे, सेविंग ही अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट होती है। कंजम्पशन और सेविंग का जो डिसीजन है ना, एक पर्सन कंज्यूम करेगा उस पैसे को या सेव करेगा, that is basically dependent on rate of interest. Market में जब ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं, consumer try to save more, and जब मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो जाते हैं तो कंज्यूमर वहां पर सेव करना बंद कर देते हैं। जैसे आजकल आपको पता होगा मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले के मुकाबले कम हो गए हैं, चाहे वो सेविंग्स हो चाहे वो एफडी हो। तो जितना ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा टिपिकली उतनी ज्यादा सेविंग्स होती हैं। सेविंग्स के बाद अगली चीज आई इन्वेस्टमेंट। क्या वो सेविंग्स वाला पैसा बिजनेसमैन आगे इन्वेस्ट भी करेंगे या नहीं करेंगे? तो इन्वेस्टमेंट बेसिकली डिपेंड करती है rate of return, expected rate of return. Rate of return मतलब वो प्रोजेक्ट आपको कितना रिटर्न देगा। यहां पर आप Inter के अंदर एक कॉन्सेप्ट पढ़ोगे सी ए जी आर का, आ, कि एक प्रोजेक्ट का rate, expected rate of return कैसे निकालते हैं, कंपाउंडेड वे में निकाला जाता है। तो जितना ज्यादा रेट ऑफ रिटर्न उतनी ज्यादा इन्वेस्टमेंट होएगी। अगर इस तरह की अपॉर्चुनिटीज हैं किसी कंट्री के अंदर जहां रेट ऑफ रिटर्न मैसिव होगा तो ऑब्वियसली बात है वहां पर इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगी। तो यहां पर जो ये डिसीजन है कि कितना कंजम्पशन है कितना सेविंग करना है, these are dependent on two things, one is rate of interest and second is rate of return from the projects. तो ये हमने चारों चीजें देख ली, चारों डिसीजन कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में कैसे होते हैं। अब यहां पर दे रखे हैं कुछ कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के मेरिट्स और साथ साथ कुछ कैपिटल कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के डीमेरिट्स। मेरिट्स में जल्दी से एक बार रश थ्रू कर लेता हूं। पहला मेरिट हमारा क्या है, it is Everything is done automatically through price mechanism. Best चीज डिमांड और सप्लाई पे छोड़ने के लिए ये होती है, सरकार को कुछ भी नहीं करना, एवरीथिंग इज डन ऑटोमेटिकली। जैसे जैसे कंज्यूमर्स का इंटरेस्ट बनेगा वो डिमांड ज्यादा करेंगे, सप्लायर अपनी सप्लाई बढ़ा देंगे। आप चैप्टर नंबर 5 में देखोगे everything is done automatically, minimum intervention यहाँ पर आ जाती है, which is a merit. Secondly, यहाँ पर एफिशिएंसी ज्यादा होती है और इंसेंटिव टू वर्क होता है। क्यों? जितना ज्यादा कोई पर्सन काम करेगा उतना ज्यादा उसको रिवार्ड, रिवॉर्ड मिलता जाएगा कैपिटलिस्ट के अंदर। और यहाँ पर एफिशिएंसी हम इसलिए ज्यादा बोलते हैं क्योंकि प्रॉफिट मोटिव जैसी आ जाता है ना, वहां पर बहुत जरूरी है कि आप वेस्टेजेस पूरी तरह से अवॉइड कर दो एंड एफिशिएंसी को, एफिशिएंसी को फुल रखो। जब सारी फर्म्स ही इस ऑब्जेक्टिव को दिमाग में रख के काम कर रही होंगी, then it is quite natural that efficiency economy में ज्यादा होएगी। Growth is likely to be faster, हर बंदा ग्रो करने की कोशिश करेगा, प्रॉफिट बढ़ाने की कोशिश करेगा, तो ओवरऑल इकोनॉमी भी ग्रो करेगी। ऑप्टिमम एलोकेशन, अभी एक चीज आप देखोगे मेरिट्स में ऑप्टिमम एलोकेशन लिखा होगा और अभी हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के डीमेरिट्स पढ़ेंगे वहां पे इनएफिशिएंट एलोकेशन लिखा होगा। तो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, सर ये ऑप्टिमम है या इनएफिशिएंट है, कोई एक पॉइंट पे स्टेगनेंट तो रहो। दोनों जगह लॉजिक है। हम ऑप्टिमम एलोकेशन कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में इसलिए कह रहे हैं कि जब हर ऑर्गेनाइजेशन अपने रिसोर्सेज का बेस्ट पॉसिबल यूज करेगी, मोस्ट प्रॉफिटेबल वेंचर के अंदर इन्वेस्ट करने की कोशिश करेगी, तो ओवरऑल देखोगे इकोनॉमी में जितना ज्यादा प्रोडक्शन की जा सकती है रिसोर्सेज से, जितना ज्यादा फायदा लिया जा सकता है उन रिसोर्सेज से, that will be the most optimum level, because everyone is trying to extract the greatest efficiency from their resources. उस कंटेक्स्ट में इसे ऑप्टिमम बोला गया है। डीमेरिट्स में इसी को इनएफिशिएंट क्यों बोला गया? कैपिटलिज्म में इनएफिशिएंट एलोकेशन होती है क्योंकि जैसे हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा, हर बंदा उसी जगह पे उसी सेक्टर को एलोकेट करना चाहेगा जहां पर बायर्स वो लोग हैं, रिच पीपल हैं, who have the paying capacity. तो अल्टीमेटली जब आप एलोकेशन देखते हो ना, वो बड़ी लूप साइडेड हो जाती है। कुछ एरियाज बहुत ज्यादा ग्रो कर रहे होंगे, कुछ एरियाज बिल्कुल अंडर डेवलप रह जाएंगे। कुछ फैसिलिटीज के अंदर ऐसा होगा कि रिच पीपल के पास ऑप्शंस ही ऑप्शंस हैं, मगर पुअर पीपल के पास ऑप्शंस ही नहीं है। तो इस तरह से लूप साइडेड एलोकेशन हो जाती है, जहां because everything is left to the market forces and they allocate only for those sectors which are luxury goods या which have the, which are for the consumers having paying, paying capacity. ठीक है, दैट इज वाई दोनों चीजें लिखी मिलेंगी आपको, दोनों का रीजन आपको समझना है। ठीक है जी। को there is a high degree of operational efficiency, ये तो हमने डिस्कस कर लिया। Cost of production is minimised क्योंकि प्रॉफिट मोटिव है तो हर बंदा अपनी कॉस्ट को मिनिमम पॉइंट पे लाना चाहेगा। Consumers are benefited, consumers benefited क्यों है? क्योंकि कंज्यूमर्स के पास कंज्यूमर सॉवरेनिटी है और हर सप्लायर उन्हीं की, चॉइस, उन्हीं की सेटिस्फेक्शन के लिए काम कर रहा है। अकॉर्डिंगली यहां पर मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन का फायदा मिलता है। Capitalism offers incentive for innovation and technological progress. क्यों? क्योंकि हर कंज्यूमर की वांट्स को सेटिस्फाई बेस्ट पॉसिबल वे में करने के लिए प्रोड्यूसर्स क्या करते हैं, नए नए तरह के प्रोडक्ट्स बनाते रहते हैं। So basically that comes under innovation and technological progress. फिर है capitalism rewards man of initiative.
इनिशिएटिव मतलब जो बंदा रिस्क लेने के लिए तैयार है, जो बंदा नई तरह का बिजनेस करने के लिए तैयार है, या बिजनेस में भी एक अलग तरीके से इनोवेट करके कंज्यूमर की डिमांड को बेटर करने के लिए तैयार है, उसको रिवॉर्ड भी उतना मिलेगा। रिवॉर्ड क्यों मिलेगा? क्योंकि कंज्यूमर उसके प्रोडक्ट को खरीदने लग जाएंगे एंड उसका प्रॉफिट्स बढ़ने लग जाएंगे। लास्ट में it encourages enterprise and risk taking and emergence of entrepreneur class. Entrepreneur class क्या होती है? वो खुद अपने बिजनेसेस रन करते हैं, नो डाउट वो प्रॉफिट कमाते हैं, बट उस सारे प्रोसेस में वो लेबर को भी हायर करते हैं, मटेरियल भी खरीदते हैं, तो अल्टीमेटली इकोनॉमी में फ्लो बढ़ जाती है। इसलिए कैपिटलिज्म के अंदर ये जो एंटरप्रेन्योर क्लास है ये अल्टीमेटली ग्रोथ को ड्राइव करती है। ये सारे मैटर्स, ये सारे पॉइंट्स थे मेरिट्स के। अब जरा उसकी चुगली करते हैं, यानी कि डीमेरिट्स देखते हैं। डीमेरिट्स में सबसे पहला डीमेरिट है इनइक्वालिटी। इनइक्वालिटी ये है कि इस कैपिटलिज्म में क्योंकि आपने सब कुछ मार्केट फोर्सेस पे छोड़ दिया, तो जो अमीर आदमी है वो और अमीर होता जाता है, जो गरीब आदमी है वो और गरीब होता जाता है। कैसे? अमीर आदमी प्रॉफिट कमाने के लिए कोशिश करेगा कम से कम कॉस्ट इंकर करे, तो वो लेबर को कम पैसे देगा, लेबर की एक्सप्लॉयटेशन दे करेगा। इस वजह से क्या होता है, जिनके पास मीन्स हैं उनके बढ़ते जाते हैं और उन जिनके पास नहीं है उनके कम होते जाते हैं, because profit is the ultimate objective. Social welfare, human rights को कहीं पर देखा ही नहीं जा रहा। तो वो जो गैप है, वो जो इनइक्वालिटी है, वो इकोनॉमी में बढ़ती जाती है। Difference in economic opportunities, unfairness in the society, सबके पीछे लॉजिक वही सेम है जो मैंने अभी बात करी। There is a precedence of property rights over human rights, यानी कि हम इस चीज को तो इंश्योर कर रहे हैं हर बंदा प्रॉपर्टी ओन कर सकता है, टाइटल रख सकता है, these are property rights. हर बंदे के पास फ्रीडम है चॉइस करने की, ये सारी प्रॉपर्टी राइट्स तो इंश्योर कर दिए, ह्यूमन राइट्स इंश्योर नहीं कर पाए। ह्यूमन राइट्स होता है right to have dignity, right to have a minimum standard of living. जब इतना ज्यादा गैप आ जाता है रिच और पुअर में, तो कुछ लोगों की ह्यूमन राइट्स वायलेट होने लग जाती है, वो एक डिसेंट जिंदगी भी नहीं जी पाते। That is why यहाँ पर हम बोल रहे हैं प्रॉपर्टी राइट्स को बचाने के चक्कर में हम ह्यूमन राइट्स को इग्नोर कर रहे हैं। फिर है इग्नोर ह्यूमन वेलफेयर, ये हमने डिस्कस कर लिया। एक्सप्लॉयटेशन ऑफ लेबर, वो आपको पता ही है, प्रॉफिट कमाने के लिए लेबर की एक्सप्लॉयटेशन होएगी। मिस एलोकेशन क्यों लिखा है वो मैंने आपको समझा दिया मेरिट के साथ साथ ही। इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी आ सकती है, आप चैप्टर नंबर फाइव में देखेंगे जितने भी ये रिसेशन या बूम का कारण है ना, उसका कारण सिर्फ डिमांड और सप्लाई। डिमांड और सप्लाई में जैसे ही मिसमैच आने लग जाता है, बूम चलते चलते रिसेशन आ जाता है, और रिसेशन से वापस बूम में जाना है तो भी हमें क्या करना पड़ता है, डिमांड को समहाउ बढ़ाना पड़ता है, सप्लाई कैचअप कर जाती है। ये सारी चीजें हम चैप्टर फाइव में डिस्कस करेंगे अगर आपको याद हो तो। बेसिकली कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के अंदर फ्लक्चुएशंस ज्यादा आती हैं, जहां पर गवर्नमेंट सब कुछ कंट्रोल कर रही होती है ना, वो फ्लक्चुएशंस आने ही नहीं देती। टू that extent ये डीमेरिट माना गया है इसका। Huge amount of expenditure on advertisement and sale promotion, वो मैंने आपको बता दिया। वेस्टफुल एक्सपेंडिचर माना जाता है एडवर्टीजमेंट। इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन के भी चांसेस होते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, एक पर्सन को अगर एनवायरमेंट को बचाने के लिए पांच करोड़ का कोई इक्विपमेंट लगाना है तो वो उसका प्रॉफिट कम करेगा, तो वो अपने प्रॉफिट मोटिव को ध्यान में रखेगा या एनवायरमेंट को ध्यान में रखेगा। तो कैपिटलिज्म में due to over exhausting of resources environmental degradation होती है।
सोशलिज्म की काफी सारी डिस्कशन तो मैंने कैपिटलिज्म के साथ ही कर दिया, बस एक बार पॉइंट्स देखने हैं। सोशलिज्म मैंने आपको बता दी, यहाँ पर हर चीज कौन कंट्रोल कर रहा है, गवर्नमेंट या गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंटेड कोई अथॉरिटी। जैसे इंडिया में पहले प्लानिंग कमीशन थी, आज की डेट में नीति आयोग है। Although India is a mixed economy not a socialism, but मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, एक सेंट्रल अथॉरिटी है जो डिसाइड करेगी। दूसरी बात आपको याद रखनी है, कोई भी आज की डेट में टोटली सोशलिस्ट इकोनॉमी बची नहीं है। यूएसएसआर थी, अब खत्म हो गई है। आज की डेट के अंदर अगर एग्जाम्पल हमें देखने भी हैं तो उसके एग्जाम्पल हमें कौन-कौन से मिलेंगे, यहाँ पर दे रखे हैं। यूएसएसआर खत्म हो गया, नॉर्थ कोरिया कुछ सर्टेन एक्सटेंट है, चाइना और क्यूबा टू सर्टेन एक्सटेंट है। यहाँ पर प्रॉफिट मेन ऑब्जेक्टिव नहीं होता, मेन ऑब्जेक्टिव होता है welfare of the society. Social welfare को ध्यान में रख के ही यहाँ पर सारे डिसीजन लिए जाते हैं। फीचर्स कौन कौन से हैं, वहां पर इंडिविजुअल ओनरशिप थी, यहाँ पर क्या है, कलेक्टिव ओनरशिप। कलेक्टिव ओनरशिप का मतलब क्या है यहाँ पर, आ, कि को, कोई भी प्रॉपर्टी राइट्स नहीं, कोई भी बंदा इंडिविजुअली किसी प्रॉपर्टी को ओन नहीं कर सकता, टाइटल अपने पास नहीं रख सकता। Everything is owned by the state, and state मतलब जो सेंट्रल अथॉरिटी है, जो गवर्नमेंट है। हमारे देश में तो फेडरल स्ट्रक्चर के चक्कर में हम सेंटर और स्टेट अलग अलग बोलते हैं, अदरवाइज स्टेट का मतलब होता है जो भी वहां की गवर्नमेंट है, everything is owned by that particular government, so it is called collective ownership. अच्छा, इसका यहाँ पर दो नाम भी याद रखने हैं, एक है कमांड इकोनॉमी, एक है centrally planned economy. Command economy का मतलब क्या हुआ, क्योंकि यहाँ पर पर्टिकुलरली एक सेंट्रल अथॉरिटी है जो कमांड दे रही है आपको, जिसकी कमांड सुन के सारा आ, कुछ गवर्न हो रहा है, चाहे वो कंज्यूमर्स हो चाहे वो सप्लायर्स हो, इसलिए इसको कमांड इकोनॉमी बोला जाता है, क्योंकि एक सेंट्रल अथॉरिटी सब कुछ कर रही है, या फिर सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी बोला जाता है। इकोनॉमिक प्लानिंग, यहाँ पर one of the main feature है कि बिकॉज एक सेंट्रल अथॉरिटी होएगी, वो फाइव ईयर प्लान्स लाएगी, वो टू ईयर प्लान्स लाएगी, विच विल डिसाइड कि कंज्यूमर्स और सप्लायर्स आगे कैसे बिहेव करेंगे। एब्सेंस ऑफ कंज्यूमर चॉइस, वहां पर फीचर क्या था, कंज्यूमर सॉवरेनिटी। यहां पर हम क्या बोल रहे हैं, कंज्यूमर्स के पास उतनी चॉइस ही नहीं है, क्योंकि कंज्यूमर्स को डिक्टेट किया जाएगा, उनको बताया जाएगा, कमांड दिया जाएगा कि आपको इसी basket of goods and services में से ही चूज करना है। तो यहां पर वो जो मेरिट था अपना कंज्यूमर सॉवरेनिटी कैपिटलिस्ट का, यहां पर बिल्कुल उल्टा हो गया, यहां पर कंज्यूमर चॉइस खत्म हो गई है। बट ये भी नहीं बोल सकते कंज्यूमर चॉइस जीरो हो गई है। जो basket of goods and services central authority ने डिसाइड करी है, उस बास्केट के अंदर तो कंज्यूमर डिसाइड कर ही सकता है। सो टू दैट एक्सटेंट हमारी अभी भी हम क्या कहेंगे, कंज्यूमर चॉइस है। एब्सेंस ऑफ कंज्यूमर चॉइस का मतलब जीरो नहीं है, यहां पर क्लियर कर दे रखा है, within that range an individual is free to choose what he likes, but वो रेंज कौन डिसाइड करता है, वो सेंट्रल अथॉरिटी डिसाइड करके देती है। रिलेटिवली इक्वल इनकम डिस्ट्रीब्यूशन, यहाँ पे क्योंकि सेंट्रल अथॉरिटी सब कुछ डिसाइड कर रही है तो वो इस चीज का ध्यान रखेगी कोई भी बहुत ज्यादा अमीर या कोई भी बहुत ज्यादा गरीब ना हो जाए। It tries to ensure fairness in the society, equal distribution, which is a merit also.
Minimum role of price mechanism, यहां पर जो प्राइस मैकेनिज्म यानी मार्केट फोर्सेज है ना, जो अपने आप प्राइस डिटरमिन करती हैं डिमांड एंड सप्लाई, उसका रोल नहीं रहता, क्योंकि यहां पर सारे प्राइसेस क्या होते हैं, centrally administered prices. Government decide करती है। हो सकता है डिमांड एंड सप्लाई यहां मीट कर रही हो, मगर गवर्नमेंट कहेगी प्राइस हम यहां पे रखेंगे, या गवर्नमेंट कहेगी प्राइस हम इसके भी नीचे रखेंगे। तो यहां पर प्राइस जो हम आगे जाके मार्केट फोर्सेस पढ़ेंगे डिमांड एंड सप्लाई अगले चैप्टर में, उसका कोई भी रोल नहीं रहेगा। कुछ रोल रहेगा, लिमिटेड रोल रहेगा। क्या? जो आपकी ओवर स्टॉकिंग हो जाएगी, जो आपके एक्यूमुलेटेड स्टॉक है, मतलब जरूरत से ज्यादा बना लिया, उसको डिस्पोज ऑफ करने के लिए socialist economy market forces allow कर देती है। बट जितना बजट, जितनी क्वांटिटी सेंट्रल अथॉरिटी ने डिसाइड करी है, वो अथॉरिटी तो उसी प्राइस पे बिकेगी जो सेंट्रल अथॉरिटी का एडमिनिस्ट्रेड प्राइस है, उसके ऊपर मार्केट फोर्सेस का जोर नहीं चलेगा। लास्ट पॉइंट है एब्सेंस ऑफ कंपटीशन। यहां पर क्योंकि हर किसी के पास फ्रीडम ही नहीं है काम करने की, कुछ लिमिटेड लोगों को ही काम करने की परमिशन है, बाकी लोगों को डिसाइड कर रखा है सेंट्रल अथॉरिटी ने कौन क्या करेगा, कौन कौन से सेक्टर के अंदर जाएगा, इसीलिए यहां पर कंपटीशन उतना नहीं होता। जिस भी सेक्टर के अंदर कंपटीशन आ रहा होता है, सरकार रूल लाकर वहां पे क्या कर देती है, कंपटीशन को पहले ही रेगुलेट कर देती है। तो इसका नुकसान है क्योंकि कंपटीशन नहीं है तो ऑब्वियसली बात है एफिशिएंसी गिरेगी। बट इसका फायदा ये है कि एडवर्टीजमेंट जो कि एक मेजर खर्चा होता है कैपिटलिज्म के अंदर, वो सोशलिज्म के अंदर ऑटोमेटिकली खत्म हो जाता है। मेरिट्स, अब यहां ध्यान रखना, जो वहां के डीमेरिट्स थे उनको यहाँ के मेरिट्स बनाते जाना। वहां पर सोशल इनजस्टिस डीमेरिट था, यहाँ पे सोशल जस्टिस क्या हो गया, मेरिट हो गया। वहां पे था कि हम एलोकेशन ढंग से नहीं कर पा रहे, बैलेंस्ड नहीं कर पा रहे, अनइक्वल एलोकेशन हो रही है। यहां पर सेंट्रल अथॉरिटी इंश्योर करेगी कि हर रीजन में इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रही है, हर सेक्शन ऑफ सोसाइटी में हो रही है, ये यहां पर मेरिट हो गया। बेटर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, बच्चा कहते हो सर वहां भी ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन बोल रहे हो, यहां भी बेटर बोल रहे हो, क्या चल रहा है? देखो दोनों के अपने अपने फायदे हैं। वहां पर हम ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन इसलिए बोल रहे थे कि जब हर बंदा best, most profitable, most efficient way में एलोकेट करेगा तो हम मान के चल रहे थे पूरी इकोनॉमी की एलोकेशन ऑप्टिमम होएगी, इसीलिए कैपिटलिज्म के अंदर ऑप्टिमम का एग्जांपल दिया। यहां पर हम बेटर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जब एक सेंट्रल अथॉरिटी पूरी इकोनॉमी को ड्राइव करेगी, जब एक सेंट्रल अथॉरिटी हर चीज डिसाइड करेगी तो प्लानिंग के साथ काम होगा, और जब प्लानिंग होएगी तो यूटिलाइजेशन बेटर होएगी। तो दोनों की अपनी अपनी सोच है, we are not here to decide कौन सी सोच अच्छी है कौन सी बुरी है, क्योंकि इस पे डिबेट सालों से चल रही है, चलती आ रही है। आपको लॉजिक समझना है, कैपिटलिज्म के अंदर ऑप्टिमम बोला तो लॉजिक क्या है, और यहां पर बेटर बोल रहे हो तो यहां लॉजिक क्या है। यहां पे लॉजिक क्या है, everything is being planned and we are assuming that if everything is being planned it will be done in a better way. तो अगली चीज हमारी क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट इज मिनिमाइज्ड, क्योंकि हम गारंटी ऑफ वर्क देते हैं, इंश्योर करते हैं कि कोई बंदा भूखा ना मरे। Welfare of the society, class war avoid हो जाती है। क्लास वॉर मतलब अमीर और गरीब के बीच में वॉर, जो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में वॉर है। Minimum standard of living ensure होता है, सोशल सिक्योरिटी इंश्योर होती है, ये सारे मेरिट्स हैं। डीमेरिट्स, यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी आ जाती है। ब्यूरोक्रेसी मतलब सेंट्रल अथॉरिटी में जो बैठे लोग हैं वो इतने पावरफुल हो जाते हैं कि अल्टीमेटली वहां पर वो corruption, red tapism, favouritism, nepotism, ये सारी चीजें आने लग जाती हैं। It restricts freedom of individual. आपने कंज्यूमर से फ्रीडम फ्रीडम ऑफ चॉइस छीन ली, सप्लायर से फ्रीडम ऑफ एंटरप्राइज छीन ली। इसीलिए यहां पर बोला जाता है कि आप प्रॉपर्टी राइट्स लोगों की क्या कर रहे हो, छीन रहे हो। Socialism takes away the basic rights like the right of property. जब प्रॉपर्टी कोई ओन नहीं कर पाएगा तो फिर वो कर ही क्या रहा है। हम हर कोई पैसा कमा के क्या कहता है, वो कहता है, कोई कहता है मैं शेयर्स खरीदूंगा, कोई कहता है मैं लैंड बिल्डिंग खरीदूंगा। जब वो खरीदने का राइट ही नहीं होगा तो बात ही खत्म है आपकी। यहाँ पर हार्ड वर्क करने का कोई इंसेंटिव नहीं होता क्योंकि प्रॉफिट मिलता नहीं है, हर किसी को सेम अमाउंट मिलेगा। स्टेट की मोनोपोलीज बन जाती है, सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी कुछ सेक्टर अपने हाथ में रख लेती है तो वहाँ पे मोनोपोलीज आ जाती हैं, और जहाँ पे मोनोपोलीज आ जाती हैं कोई कंपटीशन ही नहीं होता, वहाँ पे इनएफिशिएंसीज आ जाती हैं। Consumers have no freedom of choice, ये ऑलरेडी डिस्कस कर लिया हमने। And extreme form of socialism is not practicable at all, and that is the reason that India, पूरे वर्ल्ड में आज तक यूएसएसआर को छोड़कर कोई भी उसके बाद प्योर सोशलिज्म अडॉप्ट किसी ने नहीं करी। लास्ट में आती है मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी नाम से पता लग रहा है आपने सोशलिज्म और कैपिटलिज्म के फीचर्स को मिला दिया। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, मार्केट फोर्सेस अपनी चल रही हैं, डिमांड एंड सप्लाई चल रही है, कंज्यूमर्स अपने चॉइसेस ले रहे हैं, they are free and suppliers are also free to conduct their business in their own way, but government timely market में इंटरवीन करती रहती है, इस इकोनॉमिक सिस्टम में इंटरवीन करती रहती है ताकि हर चीज फेयर रहे और अनफेयरनेस को हम पूरी तरह से हटा दें। अब सवाल ये आया गवर्नमेंट की इंटरवेंशन कैसे होती है। पहला तरीका, गवर्नमेंट कुछ सेक्टर अपने लिए पूरी तरह से रिजर्व कर लेती है। जैसे हमारे देश में रेलवेज अभी तक, अभी तो प्राइवेट ट्रेन शुरू हो जाएंगी आगे फ्यूचर में आप देखोगे, बट अभी तक गवर्नमेंट ने रेलवेज को अपने हाथ में रख रखा है। दिल्ली के अंदर मेट्रो डीएमआरसी, डीएमआरसी के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट और दिल्ली गवर्नमेंट की होल्डिंग है। सिमिलरली हमारे देश में मुंबई में शायद रिलायंस मेट्रो चला रहा है, but most of the metro train जो चल रही है हमारे देश में वो गवर्नमेंट ओन्ड ही है। गुड़गांव वाली भी नहीं प्राइवेट ओन्ड है, कुछ प्राइवेट ओन्ड चल रही है, बट कुछ जगह पे जैसे दिल्ली की बात करूं, दिल्ली के अंदर प्राइवेट मेट्रो नहीं चल सकती, गवर्नमेंट ने अपना सेक्टर बना के रख रखा है उसको। आ, तो कुछ एक तरीका तो हो गया, गवर्नमेंट ने सेक्टर ही अपने पास रख लिया, स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट सेक्टर। दूसरा तरीका है, गवर्नमेंट कहती है एक पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर कि you are free to work, but हम कुछ लॉज एंड रेगुलेशंस बना देंगे जिनको तुम्हें फॉलो करना है। जैसे हमारे देश के अंदर आज की डेट में पहले बीएसएनएल हुआ करता था, बीएसएनएल से कंपीट, बीएसएनएल तो खत्म ही हो गया ऑलमोस्ट, उससे कंपीट करने के लिए एयरटेल आ गए हैं, जियो आ गया, आइडिया और वोडाफोन मर्ज हो गए हैं, all are private players. But उनको सुननी किसकी पड़ती है? उनको सुननी पड़ती है टीआरएआई की गाइडलाइंस। तो टेलीकॉम सेक्टर को रेगुलेट करने के लिए एक सेट ऑफ पूरी एक बॉडी बना दी सरकार ने, उनके रूल्स हैं, उनकी रेगुलेशंस हैं जिनको फॉलो करना पड़ता है, एंड अगर आप फॉलो ना करो तो उस पर पेनल्टी लगाई जा सकती है आप पर। सिमिलरली किसी भी बिजनेस के अंदर लेबर लॉज होते हैं, मेटर्निटी लॉज होते हैं, जो हैजार्डस इंडस्ट्रीज हैं, फायर क्रैकर्स वगैरह, वहाँ के अलग लॉज होते हैं। प्रोटेक्शन ऑफ एम्प्लॉयज़ के लिए अलग अलग हमारे एक्ट बनाए गए हैं, जो एम्प्लॉयर को कहते हैं आपको इंश्योरेंस लेना ज़रूरी है अपने एम्प्लॉयज़ का, कॉम्पनसेशन पे करनी ज़रूरी है अगर उनकी डेथ हो जाती है एम्प्लॉयज़ की। So all these are certain examples of laws जो सरकार ने बनाए हैं। तो यहाँ पर दोनों एग्जाम्पल दे दिए मैंने। पहली चीज़ की सिलेक्टेड इंडस्ट्रीज गवर्नमेंट खुद रन कर देती है, कई बार गवर्नमेंट ऐसे मेजर्स लेती है, बेसिकली ऐसे लॉज बनाती है जिससे वो रेगुलेट कर सके प्राइवेट सेक्टर को। इंडिया में ऐसा ही होता है। फिर यहाँ पर टिपिकली तीन तरह के सेक्टर होते हैं। एक है प्राइवेट सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर वो मतलब जहां पर जो भी एंटिटीज बिजनेस कर रही हैं वो प्राइवेटली ओन्ड है, they are owned by a single person और a group of persons. Group of persons में पार्टनरशिप फर्म होगी, कंपनी होगी, प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी, वो सब आप बीसी में पढ़ते हो। That is called private sector. Public sector के अंदर वो एंटिटीज आ जाती हैं जो पूरी तरह से गवर्नमेंट ओन्ड है, वैसे पूरी तरह से तो अब गवर्नमेंट ओन्ड रह नहीं गई, जिसमें मेजॉरिटी स्टेक गवर्नमेंट का, यानी 50% से ज्यादा गवर्नमेंट की होल्डिंग है, उन्हें हम पब्लिक सेक्टर कंपनीज या पब्लिक सेक्टर एंटिटीज बोल देते हैं। एक नई तरह का सेक्टर होता है यहाँ पे कंबाइंड सेक्टर। कंबाइंड सेक्टर वो होता है जहां पर गवर्नमेंट और प्राइवेट प्लेयर्स मिलके किसी वेंचर को कर रहे होते हैं। जैसे इंडिया के अंदर जितने हाईवे प्रोजेक्ट्स हैं वो पीपीपी मॉडल में चलते हैं, जहां पर गवर्नमेंट क्या करती है, लैंड एलोकेट करती है, बाकी फैसिलिटीज प्रोवाइड करती है, जबकि जो सारा कंस्ट्रक्शन का काम है, सारा डेवलपमेंट का काम है इंफ्रास्ट्रक्चर का, वो प्राइवेट प्लेयर्स करते हैं। बाद में जब टोल की रेवेन्यू आती है वो बांट लेते हैं दोनों। तो this is called PPP model, जिसके अंदर सरकार भी थोड़ा सा काम कर रही है और प्राइवेट कंपनीज भी काम कर रही हैं। मेरिट्स ऑफ मिक्स्ड इकोनॉमी देखोगे तो हमने बेसिकली क्या किया है, यहाँ पर पहले पांच मेरिट्स हमने कैपिटलिज्म से ले लिए हैं और अगले तीन मेरिट्स हमने सोशलिज्म से ले लिए हैं, क्योंकि ये है ही दोनों का कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है दोनों के मेरिट्स को मिक्स कर दिया जाएगा। डीमेरिट्स के अंदर सबसे बड़ा डीमेरिट ये है कि बहुत सारी इकोनॉमीज ने आपको अपने आप को क्या बना लिया over a period of time, mixed economy बना तो लिया है, बट असली में वो है कैपिटलिज्म ही। कैपिटलिज्म को छुपाने के लिए कुछ कंट्रीज ने क्या कर दिया, मिक्स्ड इकोनॉमी बना लिया, मगर असली में देखा जाए दे विल रिजेंबल कैपिटलिज्म होगी। जैसे इंडिया के अंदर भी ऐसा बोला जाता है सरकार प्रो बिजनेस हो गई है, सरकार हर चीज में बिजनेसेस को पूरी तरह से राइट देती जा रही है। तो ऐसी एलिगेशंस हर मिक्स्ड इकोनॉमी में लगाई जाती हैं, जब क्योंकि मिक्स्ड इकोनॉमी टिपिकली आजकल क्या होती जा रही है, they are more inclined towards capital, they are more inclined towards capitalism. और अगर गवर्नमेंट ज्यादा रेस्ट्रिक्शंस डालने लग जाए तो फिर ये प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं, एफिशिएंसी ड्रॉप हो जाती है, करप्शन आ जाती है, वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज आ जाते हैं। तो मिक्स्ड इकोनॉमी में गवर्नमेंट इंटरवेंशन और फ्रीडम, इन दोनों के बीच में बैलेंस मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है। That is the basic demerit of mixed economy. तो ये था हमारा चैप्टर नंबर वन। जैसे कि मैंने बोला इस चैप्टर के अंदर कोई भी कॉन्सेप्ट आपको मुश्किल नहीं लगा होगा, बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, करना जरूर है। अराउंड फाइव सिक्स मार्क्स की मिनिमम वेटेज और अपर साइड में मैं देखूं तो आठ से दस मार्क्स की वेटेज आ सकती है।
सेकंड चैप्टर जो हमारा है उसके बाद हम स्टार्ट करने वाले हैं। Second chapter is the lengthiest chapter of our syllabus. उसके अंदर तीन अलग अलग यूनिट्स हैं and let me tell you उसकी वेटेज काफी हाई रहने वाली है। तो अब सेकंड चैप्टर पे आते हैं। सेकंड चैप्टर पे अच्छा खासा टाइम स्पेंड करेंगे। Let's start with chapter number 2। Chapter 5 हमारा जिसका नाम है बिजनेस साइकिल। बिजनेस साइकिल का मीनिंग हमने चैप्टर नंबर 1 में डिस्कस कर लिया था। यहाँ पर बेसिकली हमने उसके बारे में थोड़ा बहुत डिस्कस करना है कि अलग-अलग बिजनेस साइकिल्स का रीज़न क्या होता है, उनके फीचर्स क्या होते हैं। अब मैं आपको पहले ही बता दूं, ये अभी तक जितना भी हम टॉपिक कर रहे थे ना चार चैप्टर में, वो माइक्रो इकोनॉमिक्स था। ये कहीं ना कहीं मैक्रो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है। और मुझे थोड़ा इंस्टीट्यूट से दिक्कत यह है कि इंस्टीट्यूट ने मैक्रो इकोनॉमिक्स के जो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई, वो सब ना इंटर के लेवल पे डाल दिए हैं। बट उनकी जो इम्प्लीकेशन है, जो आप बिजनेस साइकिल पढ़ने के लिए रेलेवेंट होता है, वो सब यहाँ पे फाउंडेशन लेवल पे डाल दिया। तो इसका मतलब आप ये वैसे चैप्टर ना बिजनेस साइकिल लॉजिकली समझने की कोशिश करो, unless you know the concept of aggregate demand, aggregate supply, आप इसको लॉजिकली नहीं समझ सके सकते। इसलिए मैंने, जब आपको याद होगा क्लास में कराया था, मैंने इस पे 3 लेक्चर लिए थे जहां पर मैंने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक लेक्चर तो सिर्फ एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई, इन सबको समझाने में लिया था। तो अब मैं फिर से उतनी डिटेल में नहीं जा रहा, अब मैं सिर्फ यहाँ पे मेजर मेजर पॉइंट्स जो हमारे फाउंडेशन के पर्सपेक्टिव से रेलेवेंट है उन्हीं को डिस्कस करूंगा। क्लास में तो मैंने बहुत डिटेल में विद लॉजिक वगैरह समझाया था, बट वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मैंने इंटर के लेवल वाली चीज़ें भी आपको पढ़ा दी थी, जस्ट because ताकि आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ आ जाए। चलिए सबसे पहले बिजनेस साइकिल के मीनिंग से चलते हैं। बिजनेस साइकिल का मीनिंग आपको पता ही, हमने चैप्टर 1 में डिस्कस किया था कि इकोनॉमी कभी भी जब ग्रो करती है वो एक ही डायरेक्शन में एक साथ स्टेबिलिटी के साथ नहीं जाती। देयर आर साइकिल्स जहां पर इकोनॉमी बहुत ऊपर जा रही होती है, then it comes down, then up, then down, यानी कि कहीं ना कहीं इकोनॉमिक के अंदर, इकोनॉमी के अंदर मैक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल्स जो भी हैं, चाहे वो जीडीपी हो, चाहे वो ग्रोथ रेट हो, चाहे वो हमारा प्रोडक्शन हो, आ, लोगों की एम्प्लॉयमेंट हो, वो सारी चीज़ें बढ़ती घटती रहती हैं। इन economic fluctuations, in ups and downs को बोलते हैं बिजनेस साइकिल। और ध्यान देना, हर वो इकोनॉमी जो मार्केट फोर्सेस पे ऑपरेट करती है ना, उसको इन बिजनेस साइकिल से गुजरना ही पड़ेगा। तो इसका डेफिनेशन क्या हो गई, रिदमिक फ्लक्चुएशंस। रिदमिक मतलब periodical rhythm fluctuations in aggregate economic activity. Aggregate economic activity मतलब सारी चीज़ें इसके अंदर कवर हो जाती हैं, चाहे जीडीपी हो, चाहे एम्प्लॉयमेंट हो, चाहे आपकी प्रोडक्शन हो, चाहे आपकी पर कैपिटा इनकम हो, everything they will fluctuate over a period of time. There will be period which are very good, जिन्हें हम बूम बोलते हैं, जिन्हें एक्सपेंशन बोलते हैं। Then there will be period जहां पर रिसेशन आएगा। जैसे आपने देखा होगा अभी तक हम कहीं ना कहीं ग्रो ही कर रहे थे, ग्रो कर रहे थे, हमारी ग्रोथ रेट बेशक कम थी 2020 से पहले, 3-4% चल रही थी। हम लोग कह रहे थे कि धीरे धीरे यार रिसेशन आ रहा है, रिसेशन आ रहा है, बट जिस तरह का डिप्रेशन अब इन दिनों में आ रहा है, नेगेटिव ग्रोथ रेट आ रही है, और कह रही है कि 3 क्वार्टर तो हो ही गए नेगेटिव वाले, कह रहे हैं अगले 3-4 क्वार्टर और लगेंगे अभी नेगेटिव में।
This is a perfect example of business cycle. तो बिजनेस साइकिल का हमने यहाँ पर डेफिनेशन दे रखी है, वो आप रीड कर सकते हो। मोर और लेस मतलब वही है जो मैंने आपको बताया, बस वर्ड्स चेंज किए गए हैं। इसके अंदर पीरियड ऑफ गुड ट्रेड आता है, पीरियड ऑफ बैड ट्रेड आता है। पीरियड ऑफ गुड ट्रेड में प्राइसेस भी बढ़ रहे होते हैं और अनएम्प्लॉयमेंट नेगेटिव लो होती है। क्यों होती है अभी उसका लॉजिक हम समझेंगे, क्योंकि प्रोडक्शन इतनी हाई स्केल पे हो रही होती है कि बेसिकली जो इतने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं उनको कहीं ना कहीं एम्प्लॉय किया जा रहा होता है और उन्हें हाई रेट ऑफ पेमेंट्स मिल रही होती हैं। बिजनेस साइकिल के दो कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखे हैं कि बिजनेस साइकिल एक चीज तो पक्का पक्का है, business cycle are recurrent, they will keep occurring periodically. अगर बूम चल रहा है तो आप यू कांट एज्यूम दैट हमेशा बूम चलेगा। सिमिलरली आजकल रिसेशन चल रहा है तो यू कांट एज्यूम हमेशा ही रिसेशन चलेगा, they will definitely be boom. But the problem is point number two, हम सबको पता है कि वो बार बार होंगे, बूम के बाद रिसेशन होगा, रिसेशन के बाद वापस बूम आएगा, एक्सपेंशन आएगा, बट ये नहीं पता कितनी लंबी लेंथ होएगी। अब ये जो करंट रिसेशन है ये सिर्फ दो तीन क्वार्टर चलेगा या ये दो तीन साल चलेगा, दिस इज समथिंग जहाँ पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आता है। आप देखते हो अगर न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते होगे तो आप देखते होगे अलग अलग एजेंसीज का अलग अलग मानना है and the dispute goes on. यही सबसे पिक्यूलियर चीज़ है बिजनेस साइकिल के बारे में, दैट पता हर किसी को होता है that they occur periodically but nobody can guess the length and the intensity जिस जो हर एक बिजनेस साइकिल की होती है। Different phases of business cycle, जब ऊपर जा रहे होते हैं उसे एक्सपेंशन बोलते हैं, इसका दूसरा नाम बूम भी होता है। देन जब आपकी थोड़ी बहुत इकोनॉमी नीचे आ रही होती है उसे कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। जैसे अगर ये टेम्परेरी होता ना, एक महीने दो महीने के लिए हमारी जीडीपी थोड़ी नीचे आ रही होती या इकोनॉमिक ग्रोथ रेट कम आ रही होती तो हम उसे कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। इनफैक्ट अगर आप दो हज़ार ये कोविड से पहले भी देखो तो हमारा हम कॉन्ट्रैक्शन फेज में चल रहे थे क्योंकि हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो तीन चार परसेंट आ गई थी। जब सीवियर फॉर्म हो जाती है, जब हम बहुत ही नीचे चले जाते हैं तो उसे डिप्रेशन बोलते हैं, और जो बॉटम मोस्ट पॉइंट होते हैं उसे बोलते हैं ट्रफ। तो दो टर्निंग पॉइंट्स आते हैं, एक आता है पीक, जब ऊपर जाते जाते नीचे आने लग जाते हो, from where you convert from boom to contraction, and then there comes trough. Trough तब होता है जब आप सीवियर डिप्रेशन से वापस रिकवरी फेज में चले जाते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पर चारों का एक्सप्लेनेशन दे रखा है। फिर यहाँ पर एक्सप्लेन एक्सपेंशन के बारे में समझाया। एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन का अगर आपको याद होगा क्लास में मैंने डायग्राम बनवाया था, अगर वो आप डायग्राम देख लेते हो ना, ये चैप्टर आपके लिए खत्म है। तो मैं आपको फिर से डायग्राम तो नहीं बना रहा, बस जल्दी जल्दी आपको उसका सारा मीनिंग समझा रहा हूँ। एक्सपेंशन में होता क्या है, बेसिकली एक्सपेंशन की पहला स्टेप होता है इन्वेस्टमेंट। जब तक इन्वेस्टमेंट नहीं होगी तब तक कहानी बढ़ेगी नहीं। इन्वेस्टमेंट बढ़ने से क्या होता है, बेसिकली इन्वेस्टमेंट बढ़ने से मैंने आपको समझाया था एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए कि मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है। इन्वेस्टमेंट अगर हम 100 करोड़ रुपए से बढ़ाते हैं, उससे हमारा एग्रीगेट डिमांड 100 करोड़ से भी ज़्यादा बढ़ती है। मल्टीप्लायर इफेक्ट कैसे होता है, मैंने समझाया था कि एक बंदे के लिए एक्सपेंडिचर जो होता है वो दूसरे बंदे की इनकम होती है, वो फिर खर्चा करता है। इस तरह से अगर मैंने 100 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट करी है तो उससे हो सकता है एग्रीगेट डिमांड 500 करोड़ बढ़ जाए। जैसी एग्रीगेट डिमांड बढ़ती है तो ध्यान देना, मैक्रो इकोनॉमिक्स में कीन्स का मानना था aggregate supply is totally elastic. तो अगर डिमांड बढ़ रही है तो उसको कैचअप करने के लिए एग्रीगेट सप्लाई क्या करेगी, एक्सपेंड करेगी। प्रोड्यूसर्स ऑटोमेटिकली अपनी अनयूटिलाइज्ड कैपेसिटी को यूज करने लग जाएंगे। कीन्स का हमेशा मानना था इकोनॉमी के अंदर अंडर यूटिलाइज्ड रिसोर्सेज पड़े हैं, तो व्हेनेवर यू इंक्रीज और decrease the demand, aggregate supply will react accordingly. AD बढ़ा, अगर एडी को बढ़ाते ही एएस एक्सपेंड करना है, जिसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अपनी प्रोडक्शन बढ़ानी पड़ेगी। और प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा चाहिए होंगे। अब मुझे एक चीज़ बताओ, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की एकदम अगर रिक्वायरमेंट हो जाएगी तो उनके भाव बढ़ जाएंगे, तो ऑब्वियसली इनको जो फैक्टर पेमेंट्स जाएंगी वो भी ज़्यादा हो जाएंगी। अब एक चीज़ मैंने आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स में समझाई थी कि हाउस होल्ड सेक्टर के लिए जो खर्चा है, सॉरी बिजनेस सेक्टर के लिए या प्रोड्यूसर सेक्टर के लिए जो खर्चा है वही हाउस होल्ड सेक्टर के लिए इनकम है। प्रोड्यूसर सेक्टर उसे बोलता है house hold payment, factor payments, और वो हाउस होल्ड सेक्टर उसे बोलता है फैक्टर इनकम्स। तो फैक्टर पेमेंट अगर बढ़ी, उधर से हाउस होल्ड सेक्टर की इनकम भी तो बन गई, क्योंकि हाउस होल्ड सेक्टर की इनकम इज नथिंग बट जो फैक्टर पेमेंट बिजनेस वालों ने पे करी है। ये लैंड लेबर कैपिटल अपनी प्रोवाइड करते हैं। जैसी हाउस होल्ड इनकम बढ़ती है तो सी प्लस आई यानी कि कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ जाता है, और जैसे ये बढ़ते हैं फिर से क्या हो जाता है, एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाती है, और ये साइकिल चलती चली जाती है। एग्रीगेट डिमांड बढ़ने से एग्रीगेट सप्लाई बढ़ रही है, उससे प्रोडक्शन बढ़ रही है, प्रोडक्शन बढ़ने से फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की डिमांड ज़्यादा आ रही है, उनको ज़्यादा फैक्टर पेमेंट मिल रही है, उनकी हाउस होल्ड इनकम बढ़ रही है, वो ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं, और ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं तो फिर से इकोनॉमी में एग्रीगेट डिमांड बढ़ रही है। इसे कहते हैं पॉजिटिव स्पाइरल। जब भी इकोनॉमी के अंदर बूम चल रहा होता है ऑटोमेटिकली इकोनॉमी इस तरह से रन कर रही होती है, खर्चा ऑटोमेटिकली होता है। तो अल्टीमेटली आप देखोगे ना, what is driving the economy at any point of time, it is the demand which is driving the economy, not the supply. Keynes का मानना है सप्लाई तो मियरली कैचअप कैचअप खेल रही होती है। यहां पर अगर आप देखोगे यहां से फीचर्स निकल के आ जाएंगे आपके बूम के, हाई डिमांड होएगी, हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होगा क्योंकि आप खर्चा ज्यादा कर रहे हो, हाई एम्प्लॉयमेंट होएगी, अनएम्प्लॉयमेंट ऑलमोस्ट निल होएगी। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ ऑलमोस्ट निल होएगी, क्योंकि दो तरह की इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट दे रखी है। पहली है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, दूसरी है स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। ये तो एग्जिस्ट करेंगी। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट होती है जब एक जॉब को चेंज करके दूसरी जॉब बंदा ज्वाइन कर रहा होता है तो परफेक्ट मोबिलिटी नहीं होती, बीच में कई बार वो गैप ले लेता है या उसको अपनी स्किल्स अपग्रेड करनी होती है, तो उस चक्कर में गैप आ जाता है ड्यूरिंग विच इज अनएम्प्लॉयड। ये तो रहेगी रहेगी क्योंकि there is no perfect mobility of labour from one job to another. दूसरी चीज स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, जब कभी इकोनॉमी के अंदर स्ट्रक्चरल चेंजेस आते हैं, जैसे मैंने एग्जांपल लिया जब पहली बार कंप्यूटर्स इंट्रोड्यूस हुए थे हमारी इकोनॉमी के अंदर, तब लोगों को ट्रेन करने के लिए, लोगों को स्किल करने के लिए उस चीज के अंदर, तब वहां पर क्या आ रहे थे, स्ट्रक्चरल चेंजेस से डील करने के लिए लोगों को कुछ समय के लिए ट्रेनिंग देनी पड़ती है। To that extent they are unemployed during that particular time. तो ये दोनों तरह की अनएम्प्लॉयमेंट तो एग्जिस्ट करेंगी, otherwise during the boom period unemployment to a great extent कम रहती है। स्टॉक मार्केट प्राइसेस हमेशा हाई चल रहे होते हैं क्योंकि प्रॉफिट्स हाई होते हैं कंपनीज के, वेजेस बढ़ रही होती हैं लोगों की, ये सारे फीचर्स आप गेस कर ही सकते हैं। अब स्टेज ये आई कि जब बूम के अंदर पॉजिटिव स्पाइरल चल ही रहा है, सब चीजें एक दूसरे को फ्यूल कर रही हैं, तो यहाँ पर प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम वहाँ शुरू हो जाती है कि एग्रीगेट सप्लाई ना एक स्टेज बाद कॉप अप नहीं कर पाती डिमांड के साथ। एग्रीगेट डिमांड बढ़े जा रही है, एग्रीगेट सप्लाई ठीक है कैचअप कर रही है, वो इस तरह से कॉप अप नहीं कर पा रही होती। इसीलिए वन ऑफ द फीचर जो हमेशा बूम के अंदर रहता है वो है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन हमेशा चलेगा, it is one of the inherent feature of boom. जब भी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी इन्फ्लेशन रहेगी रहेगी, क्योंकि इकोनॉमिक एग्रीगेट सप्लाई को कैचअप करने में थोड़ा सा टाइम होगा और इन्फ्लेशन हो जाएगी। जब ये इन्फ्लेशन हाथ से बाहर चली जाती है, इन्फ्लेशन के चक्कर में हाउस होल्ड की इनकम क्या होती है, हाउस होल्ड का एक्सपेंडिचर एक स्टेज बाद स्टेगनेंट हो जाता है। कारण क्योंकि उनकी इनकम बढ़ रही है बट इतनी नहीं बढ़ रही जितने मार्केट में बाहर प्राइसेस बढ़ रहे हैं गुड्स के। तो वो अपनी हाउस होल्ड सेक्टर क्या करते हैं, जो अपना एक्सपेंडिचर है वो स्टेगनेंट कर लेते हैं, जिस वजह से क्या होता है, जो एग्रीगेट डिमांड कंटिन्यूसली बढ़ रही थी एक स्टेज बाद वो स्टेगनेंट हो जाती है। मतलब ये नहीं कह रहा कि कम होने लग जाती है, बट उसका रेट ऑफ इंक्रीज कम हो जाता है। ऑन दी अदर हैंड जो हमारे प्रोड्यूसर्स हैं वो ऑप्टिमिस्टिक ही होते हैं। प्रोड्यूसर्स ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, वो प्रोडक्शन करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, जिस वजह से ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहां पर एग्रीगेट सप्लाई एग्रीगेट डिमांड से ज्यादा हो जाती है। अभी तक क्या हो रही थी, एग्रीगेट डिमांड बढ़ रही थी, उसको देखकर हम सप्लाई बढ़ाए जा रहे थे। अब यहां पर हमारा ऑप्टिमिज्म की वजह से हम ये रियलाइज ही नहीं कर पाए कि एग्रीगेट डिमांड स्टेगनेंट हो गई है। हर चीज ना इकोनॉमी में इमीडिएटली नहीं पता चलती और प्रोड्यूसर्स को पता भी चलती है ना, तो वो ओवर ऑप्टिमिज्म के चक्कर में अपनी प्रोडक्शन को उसी लेवल पर रखते हैं। जैसे ही यहाँ पर एग्रीगेट सप्लाई एग्रीगेट डिमांड से बढ़ जाती है तो टिपिकली वी सी हर प्रोड्यूसर के पास इन्वेंट्री यानी कि अनसोल्ड स्टॉक आ जाता है। और जब वो अनसोल्ड स्टॉक आ जाता है तो वो दो चीजें करते हैं। पहली चीज, वो फ्यूचर के प्रोडक्शन को स्टॉप कर देते हैं, और अगली चीज वो क्या करते हैं, वो अपने प्राइजेस को गिरा देते हैं, प्राइजेस ड्रॉप। प्रोडक्शन स्टॉप करते ही क्या होता है, इसका स्पाइरल इफेक्ट होता है इकोनॉमी के अंदर, क्योंकि हर सेक्टर दूसरे सेक्टर का कस्टमर होता है। तो मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिया था, अगर गाड़ियों की प्रोडक्शन स्टॉप हुई, वो उन्होंने आगे ऑर्डर दे रखा था लेट से टायर कंपनी को, टायर कंपनी के ऑर्डर कैंसिल हो गए। टायर कंपनी ने आगे रबर का ऑर्डर दे रखा था, उसने रबर के ऑर्डर कैंसिल कर दिए। रबर वाले ने आगे किसी मशीनरी का ऑर्डर दे रखा था, वो उसने मशीनरी कैंसिल कर दी। उसने मशीन बनाने के स्टील का ऑर्डर दे रखा था, उसने स्टील कैंसिल कर दी। यानी जैसी ये स्टेज आती है ना जहां पर लोग प्रोडक्शन स्टॉप कर रहे होते हैं, इसका बहुत स्पाइरल इफेक्ट होता है। इससे होता क्या है, जो टिपिकली हमारे प्रोड्यूसर्स हैं ना, उनके प्रॉफिट्स ड्रॉप कर जाते हैं और उनकी सेल्स भी ड्रॉप कर जाती हैं। ठीक है जी, क्योंकि एक एक करके सारे एक दूसरे के ऑर्डर अगर कैंसिल करते रहेंगे, सेल्स ड्रॉप करेंगे और प्रॉफिट तो ड्रॉप करेंगे, क्योंकि आपने प्राइसेस भी कम कर दिए अपनी आ, सेल को बढ़ा आ, बढ़ाने के, अपनी अनसोल्ड इन्वेंट्री को निकालने के लिए। जैसे ही आपके प्रॉफिट और सेल कम होती है ना, इनकी फैक्टर पेमेंट करने की जो कैपेबिलिटी है वो कम हो जाती है। अकॉर्डिंगली ये क्या करते हैं, वेजेस कट करने शुरू कर देते हैं, आगे की जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उनको अवॉइड करने लग जाते हैं। नटशेल में फैक्टर पेमेंट कम हो जाती है। फैक्टर पेमेंट कम हो जाती है तो उसका डायरेक्ट इंपैक्ट किस पे पड़ जाता है, हाउस होल्ड की इनकम पे। हाउस होल्ड इनकम कम हो जाती है, हाउस होल्ड इनकम कम हो जाती है तो फिर से वही हो जाता है, हाउस होल्ड का जो एक्सपेंडिचर है सी प्लस आई वो कम हो जाता है, उससे एग्रीगेट डिमांड और कम होती है, फिर एग्रीगेट सप्लाई और कम करनी पड़ती है, प्रोडक्शन बंद होती है, और ये अब क्या चालू हो गया, negative spiral. This leads to negative spiral. तो अगर आप ध्यान से देखो दोनों जगह स्पाइरल चलता है, बूम में भी स्पाइरल चलता है, यहाँ पर भी स्पाइरल चलता है, बट पॉजिटिव स्पाइरल से नेगेटिव स्पाइरल आने का मेन कारण क्या होता है, इन्फ्लेशन। और इन्फ्लेशन की वजह से जब एग्रीगेट डिमांड स्टेगनेंट हो जाती है और उसको रियलाइज नहीं कर पाते प्रोड्यूसर्स, वो प्रोडक्शन करते रहते हैं, ओवर सप्लाई कर देते हैं मार्केट के अंदर, उस वजह से यहाँ पर क्या दिक्कत आने लग जाती है कि सारा पॉजिटिव स्पाइरल किसमें कन्वर्ट हो जाता है, नेगेटिव। सर अब ये तो समझ में आ गया, देखो ये तो हो गई कॉन्ट्रैक्शन की स्टेज। धीरे धीरे जब ये चलती रहती है तो सीवियर फॉर्म ऑफ डिप्रेशन आ जाता है, जिसके अंदर बिजनेसेस बंद होने लग जाते हैं, कंपनीज बंद होने लग जाती हैं, फॉर द सिंपल रीजन उनके पास डिमांड होती नहीं है, और एक स्टेज बाद वो अपने क्या करते हैं, वर्कर्स को निकालने लग जाते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट सीवियर होती जाती है। तो कॉन्ट्रैक्शन क्या सीवियर फॉर्म में बेसिकली क्या होता है, डिप्रेशन। राइट now कोविड के बाद जो सिचुएशन चल रही है उसे डिप्रेशन का या रिसेशन का नाम दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर अब बिजनेसेस बंद हो रहे हैं। It is not just contraction की भाई मेरी थोड़ी बहुत सेल कम हो गई, मैंने थोड़ी बहुत जॉब क्या कहते हैं, मैंने थोड़े बहुत लोगों का पैकेज कम कर दिए। नाउ इज़ द सिचुएशन जहाँ पे जॉब कट्स हुए हैं मैसिवली, तो आप देख रहे हो ये डिप्रेशन की आ, ये रिसेशन की कैटेगरी में आ गया। जब ये लंबे समय तक चलता है इसे डिप्रेशन बोल दिया जाता है। तो वर्ड्स का फर्क है, कॉन्ट्रैक्शन इज इकोनॉमिक एक्टिविटी थोड़ी सी कम होनी, जब वो लंबे समय रहती है तो रिसेशन बोलते हैं, और जब वो एक नॉर्म ही बन जाती है, बिजनेसेस बंद होने लग जाते हैं, सीवियर फॉर्म धारण कर लेती है, वो डिप्रेशन कहलाई जाती है। बट ध्यान, हर रात के बाद एक रोशनी आती है, एक सुबह होती है। वैसे मैंने जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, मैं रात को कर रहा हूँ, सुबह के छः बज गए हैं, पूरी रात रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैराथन खत्म करने की जल्दी है मुझे भी थोड़ी थोड़ी ना। हाँ, तो हर रात के बाद एक सवेरा होती है। उसी तरह से जब डिप्रेशन में इतना बुरा हो जाता है ना, तो उसके बाद अगली चीज़ क्या होती है कि रिकवरी मोड आता है। तो अब सवाल ये आता है सर नेगेटिव स्पाइरल से पॉजिटिव स्पाइरल में कैसे जाओगे? ध्यान देना, नेगेटिव स्पाइरल से पॉजिटिव स्पाइरल में जाने के लिए एक ही तरीका है, इन्वेस्टमेंट।
जब तक इन्वेस्टमेंट नहीं होएगी ना तब तक वो नेगेटिव स्पाइरल चलता रहेगा। इसीलिए आप देखते हो जब भी रिसेशन आ रहा होता है ना, गवर्नमेंट पूरी कोशिश करती है नई इन्वेस्टमेंट्स लाने की, which is typically being done right now also. हम कोशिश कर रहे हैं फॉरेन इन्वेस्टर्स इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करें, गवर्नमेंट खुद इन्वेस्ट करती है। तो इन्वेस्टमेंट से क्या होता है, वो जो ट्रिगर पॉइंट है ना वो आ जाएगा। अब सवाल ये है, सरकार खुद सारी इन्वेस्टमेंट कर नहीं सकती, why would a private player invest in a mid, in a scenario like this, जहां पर एग्रीगेट डिमांड कम होती जा रही है, हाउस होल्ड के पास इनकम नहीं है खर्च करने के लिए क्योंकि वो अनएम्प्लॉयड बैठे हैं। ऐसे सिनेरियो में कोई नई इन्वेस्टमेंट क्यों करेगा? There are always businesses, there are always people जो रिसेशन के अंदर एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस मॉडल बना देते हैं, क्योंकि रिसेशन के दौरान हर चीज हर चीज चीप रेट पे अवेलेबल होती है। तो जैसे जैसे इस तरह के बिजनेसमैन रिसेशन के समय इन्वेस्टमेंट करते हैं, वैसे वैसे इकोनॉमी में रिवाइवल आने लग जाता है, एग्रीगेट डिमांड फिर से बढ़ने लग जाती है। और एक बार अगर हम फिर से इस स्पाइरल के अंदर आ गए, फिर तो इकोनॉमी ऑटोमेटिकली क्या हो जाती है, बैक ऑन ट्रैक आ जाती है। तो these are the things which we need to understand. रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, आपको मैंने जो समझाया just give it a reading, आपको ये चीज सारा कुछ समझ आ जाएगी। जिन्होंने हमसे क्लास लिया उनको तो मैंने ऑब्वियसली इसका पूरा फ्लो चार्ट पहले ही बनवा रखा है। फिर आते हैं अलग अलग तरह के इंडिकेटर्स टू चेक कौन सी फेज चल रही है। मैंने आपके ऑलरेडी डिस्कस किया, तीन तरह के इंडिकेटर्स होते हैं, लीडिंग इंडिकेटर, लैगिंग इंडिकेटर और कोइंसिडेंट इंडिकेटर। लीडिंग इंडिकेटर ये हैं जो आपको पहले ही बता देते हैं कि आगे कौन सी फेज आने वाली है, आगे क्या होने वाला है। बेसिकली इसके अंदर मैंने आपको बोला था फर्स्ट एंड फोर सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है ऑर्डर्स। एक कंपनी के पास फ्यूचर के लिए कितने ऑर्डर्स हैं, that is a basically a determinant of the fact that वो सही आ, मतलब वहां पर ग्रोथ के आगे चांसेस हैं या रिसेशन के चांसेस हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं यहाँ पर चेक करने के लिए, जैसे स्टॉक प्राइसेस हमेशा फ्यूचर पे डिपेंड करते हैं, प्रॉफिट मार्जिन्स जो रेशियो एनालिसिस होता है वो सब आपको फ्यूचर की ग्रोथ के बारे में बता देते हैं। सेकंड इज लैगिंग इंडिकेटर, जो बताते हैं जो पास्ट में जो चीज़ हो गई है, परफॉर्मेंस अच्छी हुई है बुरी हुई है, उसके बारे में बताते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है वो सारी फिगर्स जो ईयर एंड के बाद आती हैं। जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया था, अगर आपने चेक करना है लास्ट ईयर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी कैसी हुई, आप ये देखो कि लास्ट ईयर नए मीटर कितने लगे, उससे आपको पता लग जाएगा नए घर कितने बने और नए बिल्डिंग्स कितनी बनी है। दीज आर लैगिंग इंडिकेटर्स, एक चीज हो गई उसके बाद बताती हैं। कोइंसिडेंट इंडिकेटर्स नाम से पता लग रहा है ये साथ साथ बताते चलते हैं कि इस समय इकोनॉमी में क्या हो रहा है, ऊपर जा रही है नीचे जा रही है। टिपिकली यहाँ पर सारी चीज़ें क्या आती हैं, जो हमारे क्वार्टरली रिजल्ट्स आते हैं एस्टिमेटेड बेसिस पर आते हैं, वो हमें बताते रहते हैं साइमल्टेनियसली कि इकोनॉमी में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद कुछ फीचर्स हैं जनरल बिजनेस साइकिल के, ये एक बार रीड कर लेना। रियल लाइफ एग्जाम्पल जो बिजनेस साइकिल के है ना, आज तक इसमें से ज़्यादा कोई क्वेश्चन आया नहीं, फिर भी मैं हमेशा सजेस्ट ज़रूर करता हूँ कि ये बच्चे एक बार रीड जरूर कर लें। आ, वैसे तो इसके अंदर अब आगे फ्यूचर में मुझे ऐसा लगता है एक नया जुड़ जाएगा, कोविड 2020 का रिसेशन भी थोड़ा लंबा अगर चला ना और इसके रिपरकशंस और ज़्यादा होते गए आ, आने आने वाले समय में, क्योंकि अभी जा तो रहा नहीं कोविड, तो मुझे ऐसा लग रहा है बहुत ही जल्दी ये जो तीन बिजनेस साइकिल आज तक के दुनिया के सबसे फेमस है। फोर्थ अब कोविड के चक्कर में लिखा आ जाएगा एंड इसके ऊपर भी पूरा एनालिसिस होगा कि ये रिसेशन कैसे चला है, कैसे इससे रिकवरी हुई है। पहले बस भगवान करे रिकवरी हो जाए। आ, बाकी ये जो बिजनेस साइकिल के रीजंस हैं मैंने आपको बता दिया। कीन्स का कहना था हर चीज एग्रीगेट डिमांड से ड्रिवन है, और एग्रीगेट डिमांड में अगर आप देखो ना चार चीजें हैं, C plus I plus G plus N X, net exports. G stands for government expenditure, I stands for investment expenditure, C stands for consumption expenditure. तो यहाँ पर जो आप कॉजेज ऑफ बिजनेस साइकिल देखोगे ना, मेनली वो क्या कर रहे हैं, इन चारों चीजों में से कोई भी चीज फ्लक्चुएट हो रही है जिसकी वजह से हमारा एग्रीगेट डिमांड में फ्लक्चुएशन आ रही है और कॉरस्पॉन्डिंगली बिजनेस साइकिल आ रहा है। तो नटशेल में मैंने आपको बता दिया, एक एक पॉइंट आप रीड कर सकते हो, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। Again I am telling you, इसके अंदर ये जो आप हर चीज एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई से रिलेट करके देख रहे हो, या ऐसा कुछ आपको बुक में लिखा हुआ नहीं मिलेगा। जस्ट आपकी अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए मैंने आपको क्लास में हर चीज एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई से लिंक करके बताई थी, because ideally this is how it should have been taught in the book. But आपकी बुक में सब रिटर्न फॉर्म में दे रखा है, उसको एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई के टर्म्स में नहीं समझा रखा।
Well guys, that was our business economics marathon. मुझे उम्मीद है अगर आप वीडियो में यहाँ तक पहुंचे हैं तो आपको ये मैराथन बहुत ही यूजफुल लगा होगा, आपकी अच्छी सी प्रिपरेशन, एक रिवीजन लग गई होगी पूरी। और अब मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि अगर आप साथ साथ ICAI स्टडी मैट के और एडिशनल क्वेश्चन हमारे मटेरियल में जो दे रखे हैं उनको किया है तो आपको 75 प्लस लेने से कोई नहीं रोक सकता। फिर से एक बार आपको दो तीन चीजें बता दूं, हमारी test series free of cost आपके रेलेवेंट अटेम्प्ट के लिए कंडक्ट हो रही है, मई 22 के लिए ऑलरेडी चल रही है। और अगर आप ये वीडियो नवंबर 22 मई 23 बाद के किसी अटेम्प्ट में देख रहे हैं तो टेस्ट सीरीज की, फ्री टेस्ट सीरीज की लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर जाके देख लीजिएगा, वहां पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और डेली क्विज हमारी एग्जाम से पहले चलती रहती है टेलीग्राम चैनल पर, तो टेलीग्राम चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज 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 उसे ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको सारी अपडेट्स मिलती चली जाएं। और लास्ट चीज, वीडियो अगर पसंद आई है, यूजफुल लगी है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स का शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बीसीके और बाकी सब्जेक्ट्स का मैराथन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा, उस उन मैराथन्स को भी देखिए, उनके अंदर भी अपनी अच्छी पकड़ बनाइए। And I will keep meeting you in the next videos. अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो ऊपर दी गई Instagram आईडी पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पे मैं अपडेट्स भी डालता रहता हूं। और अगर आपको कोई भी क्वेरी हो आप मुझे पर्सनल मैसेज में Instagram पे भेज सकते हैं। Okay then, see you in the next video. Take care, bye bye. This was Sanchit Grover with you. All the very best.